लोकतंत्र तानाशाही में तब नहीं बदलता जब कोई तानाशाह आता है। लोकतंत्र तानाशाही में तब बदलता है जब वहाँ के नागरिक सवाल पूछना बंद करता है। और हम सोने लग रहे थे, हम आलस एकदम उसमें जा रहे थे, वहीं से जग गया, सवाल पूछना दोबारा लग गया।
Lights camera azadi एक ऐसा शो है जो हस्तियों को ढूंढ रहा है। ये वो हस्तियां हैं जिनने हमेशा समाज को चुनौती दी है। ये वो लोग हैं जो हमेशा निडर, आत्मविश्वासी और अग्रिम रहे हैं। भले ही जनता ने कभी इन्हें सराहा ना हो, मगर इन्होंने हमेशा देश के लिए काम किया है। हम इनसे बात करके इनका नज़रिया समझना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि ये लोग समाज को कैसे देखते हैं और ये सीखना चाहते हैं कि ज़िंदगी को बिना डरे कैसे जिया जाए। मेरा नाम है वंदित जैन और मैं इन कहानियों को आप तक लाने का बस एक माध्यम हूँ।
आज बहुत स्पेशल गेस्ट है मेरे साथ। Very rarely you get an opportunity to meet such people जो एक बहुत छोटे से टाइम में आप पे बहुत डीप इम्पैक्ट डाल देते हैं। मैं आज मिला Kannan Gopinathan जी से। He is an ex IAS officer. Last he served as a collector in Dadra and Nagar Haveli. उन्होंने अपनी सर्विस से resign कर दिया and he is now an activist. मैंने इनको Twitter पे रीच आउट करा था and he is very approachable. उन्होंने मेरा कॉन्सेप्ट सुना एक बार में। He gave me his number. He was very committal despite of the fact कि वो इतने बिजी थे। उन्होंने कभी भी अपना कमिटमेंट नहीं छोड़ा एंड he said कि हाँ वंदित, हम मिलेंगे और जितना टाइम मिलेगा हम रिकॉर्ड करेंगे। एंड हाँ, finally we got a chance to record 4 March की मॉर्निंग को in my home in Gurgaon, and I am very grateful to him. He is such a humble and a nice guy. He was very genuine, calm, to the point. He उनकी वैल्यूज़ बहुत स्ट्रांगली दिख रही थी, उनकी डेमोक्रेटिक वैल्यूज़, उनके एथिक्स। ऐसा लग रहा था कि I am talking to a future leader of this country. So I am very much impressed. मैं उनसे बहुत इम्प्रेस हुआ उनकी बात सुन के, उनसे बात करके। And I hope you also feel touched from his view points. उनके व्यू पॉइंट्स बहुत अच्छे हैं। एक बार उनको सुनिए और बताइए कि आपको कैसा लगता है। Thank you so much.
In the likes of Kunal Kamra and Zakir Khan, it's saying that आप राजू श्रीवास्तव के fans. I was surprised, happily surprised.
नहीं, Actually शायद बाइकी बायो वो कैसे एडिट करवाना है, कौन बनाया वो पेज मैं जानता नहीं हूँ, बल्कि उसमें लिखा हुआ था कि मैं वेजिटेरियन हूँ और उससे बहुत बड़ा दिक्कत हो गए थे।
हाँ, बाकी भाई हो। अच्छा। <laughs>
हर जगह जहाँ भी जा रहा था सिर्फ वेजिटेरियन खाना मिल रहा था।
हाँ
तो उसमें कई सारी चीज़ें जो लिखे हुए हैं गलत है, पर उसको एडिट कैसे करना है किसी को।
हाँ, उसमें लिखा है कि आपकी फेवरेट मूवी जंजीर है 1970।
जंजीर है, अमिताभ बच्चन फेवरेट एक्टर है, मैंने भी कुछ दिन पहले ही पढ़ा और फिर तब से कोशिश कर रहा हूँ कि उसको एडिट कैसे किया जाए, पर करने का कोई को उनकी एडिटर को मेल किया तो क्योंकि वाइकीपीडिया जैसा नहीं है, you can't edit, तो अब कैसे करना है कुछ आइडिया नहीं है।
हाँ। हाँ हाँ <laughs> हाँ, you can't edit it. हाँ
और सबसे ज़्यादा लोग उसी को पढ़ते हैं, वाइकी भी हो शायद उस हिट्स उसका ज़्यादा है, सबसे पहले शायद वो बन गया था।
हाँ, मैं पहली बार देखा।
हाँ, तो कहीं लोग उसको पढ़ते हैं और मेरा इंट्रोडक्शन भी किसी जगह पे होता है तो वो उसी को पढ़ के एकदम पूरा बोल देते हैं।
हाँ, डिफेमेशन केस डाल दो आप उन पे। <laughs>
<laughs> चलेगा अभी तो। आप एक्चुअली इंफॉर्मेशन आपके बारे में क्या बाहर जाता है मुझे नहीं लगता आप कंट्रोल कर सकते हैं, तो
हाँ, नहीं कर सकते। Great. Anyway, I am very thrilled to have you. First of all, thank you so much, आप टाइम लेके आए, एंड I know ये एक्टिविस्ट के लिए बहुत बिजी टाइम चल रहा है, specially with what is happening. तो मतलब I can't tell you how humbled I am, and मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ, जेन्युइनली बहुत ग्रेटफुल हूँ कि आप आए, you came all the way Gurgaon में to meet us, meet me and spend the time with the podcast.
नहीं।
So thank you so much.
Thank you.
Great. तो सबसे पहले तो मुझे ये जानना है करण कि केरला का लड़का बिहार में रैली कर रहा है, ये क्या हो रहा है?
हाँ
I mean, this doesn't adds up. So I think everybody wants to know कि फ्रॉम केरला टू बिहार ये जर्नी कहाँ से शुरू हुई, कैसे हुई, कैसे पहुंची?
हाँ हाँ, नहीं, बिहार मेरे लिए मतलब ऐसा नहीं है कि कम्प्लीटली नया जगह है। बिहार नहीं, पर मेरा इंजीनियरिंग मैंने BIT Mesra से किया है, झारखंड रांची से।
ओके, हाँ
तो 4 साल तो वहाँ पढ़ाई की है और उस दौरान काफ़ी घूमा भी हूँ। हम लोग निकलते थे कहीं आसपास के ज़िले जाते थे, तो झारखंड तो मैं रहा हूँ और उस तरह वहाँ के जो आसपास के लोग जो मैक्सिमम हमारे साथी थे बिहार से ही थे, वहाँ पे जो पढ़ते थे, तो ऐसा नहीं है, इसीलिए मेरा हिंदी भी शायद थोड़ा बहुत सुधर गया था उस दौरान।
हाँ,
उसके बाद फिर तो मेरा जर्नी केरला से था, पढ़ाई किया झारखंड में, फिर फ्री स्केल सेमीकंडक्टर्स करके एक कंपनी में काम किया नोएडा में। फिर नोएडा में वहीं पे कुछ बच्चों को पढ़ाते वगैरह था और वहीं पे वही NGO के काम के दौरान मैं अपनी वाइफ से मिली जो हरियाणा से है, और हाँ, और फिर उनके साथ सिविल सर्विस का IAS का तैयारी किया और फिर दिल्ली में पहला पोस्टिंग हुआ।
अरे वाह,
फिर उसके बाद मिजोरम गया, मिजोरम में था, मतलब म्यांमार बॉर्डर पे था पहले, नाथियाल करके एक जगह पे, वहाँ से फिर आइजॉल में आया, फिर आइजॉल से फिर दादरा नगर हवेली में आया, तो जो वेस्ट है कम्प्लीटली। और उसके बाद फिर अभी मतलब resign, दादरा नगर हवेली से resign किया। तो मेरा अगर जर्नी आप देखोगे तो ऐसा नहीं है कि वो
घाट घाट का पानी पिया आपने।
मतलब पूरा देश का <laughs> आभारी हूँ।
<laughs> और आप हरियाणा से, तो उस हिसाब से तो आप दामाद हुए हमारे।
<laughs> अच्छा ऐसा है क्या?
<laughs>
हो सकता है।
ग्रेट। तो आपके फैमिली कल्चर ने कैसे हेल्प करा आपको ias बनने में? Did it help you? How did it help you?
ias बनने में फैमिली कल्चर तो, क्योंकि हमारा ऐसे कोई, मेरा या फिर मेरा घर का भी ऐसे कोई सपना नहीं था।
हाँ
फादर तो ऑफ कोर्स एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में क्लर्क थे, पर उनका भी ऐसे कभी नहीं था कि ias बनना है, ऐसे कुछ था। तो मेरा तो बहुत एक्सीडेंटल है ias बनना।
हाँ हाँ,
वो क्योंकि हम वहीं बच्चों को पढ़ाते थे, उस दौरान अट्टा मार्केट में हम नोएडा में पढ़ाने लग गए। तब हमें रियलाइज़ हुआ कि बच्चे आते हैं एक दिन भीख मांगने वहाँ पे, अगले हफ्ते वो बच्चे कहीं और जाते हैं। तो हम जो इंटरेक्ट भी करना चाह रहे थे, उनको एंगेज भी करना चाह रहे थे, मैं और मेरी वाइफ उस टाइम, मतलब गर्लफ्रेंड के लिए उस टाइम हम लोग वो करना चाह रहे थे, वो भी नहीं हो पा रहा था। तो वो प्रोजेक्ट तो फेल हो गया खैर, पर हमारा प्रोजेक्ट सक्सेस हो गया, मतलब हमारी शादी हो गई। तो she said कि यार जितना मेहनत हम बाहर रह के कर रहे हैं, उससे बेहतर होगा कि शायद हम अंदर सिस्टम के अंदर जाके करें।
सिस्टम के अंदर।
एंड she joined, उन्होंने जाके सिविल सर्विस की कोई कोचिंग क्लास ज्वाइन किया वहीं पे, और साथ साथ फिर मैं भी गया, क्योंकि तब भी शादी हुआ था और हुई थी, और मैं भी बोर हो रहा था कि अभी करूँगा क्या, मतलब अकेला मैं क्या करूँगा अभी, तो साथ में चला गया। और <laughs> मैं हर जगह यही कहता हूँ कि शायद मैंने पढ़ाई सीरियसली लिया, उन्होंने डेटिंग सीरियसली लिया। मैं तो इसी बात के लिए गया था कि चलो क्लासरूम में बैठ के डेटिंग ही कर लेंगे करके, पर उल्टा हो गया। तो जब मेरा प्री क्लियर हो गया, वो हम जॉब करते करते ही कर रहे थे दोनों, तो प्री क्लियर हुआ, मेंस का वो आया, मेंस का रिजल्ट आया, तो मेंस नहीं निकला मेरा। और तो शी से उन्होंने कहा कि आप एक काम करो, 6 महीने resign कर लो, क्योंकि यहाँ तक ऐसे ही आ गया, तो एक बार अच्छे से पढ़ाई करके दो, शायद हो जाएगा। तो तब resign किया था, तो पहले रेजिग्नेशन नहीं है, तब resign किया था प्राइवेट से, क्योंकि सिर्फ सिस्टम के अंदर जाना था। तो वो 6 महीने में निकल गया, जब नौकरी छोड़ के पढ़ाई शुरू किया तो निकल गया। तो कल्चर तौर पर उस दौरान तो आप देखेंगे हम तो मतलब जो india अगेंस्ट करप्शन के मूवमेंट चल रहा था, उस दौरान protest में भी हम लोग बाहर आते थे, हम लोग बच्चों को झुग्गियों में पढ़ाने के लिए भी, तो सिविल सर्विस कोई एक थियोरेटिकल एग्जामिनेशन की तरह लिया नहीं था, या फिर वो एक 3 लेटर ias बनने के लिए ias बनना है, नहीं, कुछ करने के लिए ias बनना था, कुछ अच्छा करने के लिए, कुछ काम करने के लिए ias बनना था। तो एक जरिया था, एक तरीका था, एक means था बिल्कुल कि सर्विस कोई एंड नहीं था सर्विस।
Means to an end.
तो वैसे ही आया सर्विस में। तो उसके बाद तो फैमिली कल्चर मेरे ख्याल से थोड़ा being open to ideas, discuss करने का, डिसएग्री करने का, ये सारी चीज़ें बहुत हेल्प की है मुझे लगता है। इंटरव्यू में भी बहुत ज़्यादा उसका हेल्प हुआ है मेरा।
तो कितना अटेम्प्ट लगे आपको?
हाँ, तो 2 अटेम्प्ट, पहला जो सर्विस में रहते हुए, मतलब कंपनी में काम करते हुए, और उसके बाद छोड़ दिया।
2 अटेम्प्ट। हाँ,
उसके बाद जो तो उसी में निकल गया।
तो ये ias की जब भी बात होती है तो हमारे दोस्तों में सबसे पहले आता है कि ias is मतलब कलेक्टर, एंड कलेक्टर का काम क्या होता है ये आधे से ज़्यादा लोगों को पता नहीं होता है कि ये करता है व्हाट.
हाँ जी, हाँ,
अगर मतलब स्टेट, अगर स्टेट गवर्नमेंट देख रही है लॉ जुरिस्डिक्शन, तो कलेक्टर का रोल कहाँ पे आता है?
कलेक्टर का रोल।
हाँ, तो what is that about? Like I am sure a lot of people would want to know.
मैं दो जिले में था, डीएम या कलेक्टर या डिप्टी कमिश्नर, हर जगह अलग अलग चीज़ कहते हैं।
हाँ हाँ
कहीं पे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कहते हैं, यूपी में डीएम कहते हैं, कहीं पे डिप्टी कमिश्नर कहते हैं, जैसे हरियाणा में डीसी है, डीसी, या नॉर्थ ईस्ट में डीसी कहते हैं, और कहीं जगह पे उसको कलेक्टर कहते हैं, जैसे महाराष्ट्र में, गुजरात में, केरला में, सब जगह कलेक्टर कहते हैं।
हाँ,
तो मैं आइजोल जो मिजोरम के कैपिटल है वहाँ पे डीएम रहा हूँ, और फिर इधर दादरा नगर हवेली में भी कलेक्टर रहा हूँ। कलेक्टर का रोल तो डिपेंड करता है स्टेट टू स्टेट, पहली बात। तो जैसे दिल्ली में कलेक्टर है तो उनका बहुत लिमिटेड है, लैंड रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन mostly, हाँ, क्योंकि इतने सारे।
Delhi में सबका रोल लिमिटेड है। <laughs> हाँ
पर बाहर जैसे जाता है तो कलेक्टर का एक कोऑर्डिनेशन रोल बहुत ज़्यादा हो जाता है, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स है। इफेक्टिवली देखेंगे जैसे उत्तर प्रदेश स्टेट गवर्नमेंट कहाँ बैठते हैं, लखनऊ में, और आप है बनारस में मान लीजिए, बनारस नहीं है गोरखपुर, कहीं भी एक जिला मान लीजिए, बिजनौर कोई भी, तो या मुरादाबाद मान लीजिए, तो दो दूर है।
हाँ,
तो वहाँ तक आते आते स्टेट गवर्नमेंट की जो कंट्रोल है वो डायरेक्टली नहीं हो पाता। तो वो हर एक जिले में एक कोऑर्डिनेटिंग अथॉरिटी रखा है जो सिंगल पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट हर एक चीज़ के लिए। तो कोऑर्डिनेटिंग का एक रोल मेन रहता है, बाकी सारे डिपार्टमेंट की स्कीम मॉनिटरिंग, उसका रिव्यू, ये सारे करने के लिए। दूसरा एक लीगली बहुत ज़्यादा आप देखेंगे करीबन 100-150 कोई भी एक कानून उठा के देख लीजिए, उसमें जिले में वो कौन करेगा लिखा होगा, उसमें लिखा होगा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट।
हम्म
कोई भी एक कानून, अभी नागरिकता कानून पे हो रहा है, नागरिकता देने का जो या वो पावर भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डीएम को है।
हम्म <laughs> वो डीएम को दे दिया, बाप रे।
तो ये एक हमने एक रेसिडुअल तरीके से डीएम को यूज़ किया गया है कि जो चीज़ कानून बनाते हैं, अच्छा, क्योंकि हर ias नॉर्मली ias officers ही बनाते हैं और ऑफिसर्स भी अपना डीएम की रोल करके ऊपर आते हैं, तो कानून बनाते वक्त अच्छा जिले में कौन करेगा, स्टेट गवर्नमेंट में कौन सा डिपार्टमेंट करेगा और जिले में आके कौन इसका मॉनिटरिंग करेगा, तो सीधा जो है डीएम के एक रोल डाल देते हैं हर चीज़ में, चाहे वो स्वच्छ भारत हो, चाहे वो एजुकेशन का कोई स्कीम हो, चाहे नरेगा हो, कोई भी चीज़ हो, करने के लिए एक डिपार्टमेंट होगी और उसके बाद सुपरवाइजिंग करने के लिए एक कमेटी या फिर किस तरीके के डीएम का रोल करके जिले में उसको बनाएगा।
हाँ हाँ,
वहाँ पे फिर एक कोऑर्डिनेशन MLA, वहाँ के MP, MP lad, MLA lad, ये सारे का भी रहता है। फिर बहुत सारे लॉ एंड ऑर्डर का एक एस्पेक्ट रहता है जो DM और SP मिलके डील करते हैं। तो कहीं कहीं पे अच्छे से काम होता है, कहीं कहीं पे इसी के कारण आपस में इश्यूज भी होता है, ओवरलैपिंग रोल है लॉ एंड ऑर्डर। तो बल्कि क्राइम एंड पुलिसिंग सेपरेटली है, law and order in a way, क्योंकि आप SDM के ऑर्डर्स चाहिए होते हैं, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट चाहिए होते हैं कई सारी चीज़ों के लिए, तो ये सारे फिर DM के अंडर आता है। फिर आप प्रेजेंस भी देखते हैं अगर, तो मतलब इफेक्टिवली DM अगर कोई जिले में कुछ करना चाहते हो तो there are enough
Ways.
ways to do something, and पर न्यूसेंस वैल्यू भी बहुत ज़्यादा है DM का। मान लीजिए आप ज़्यादा हल्ला कर रहे हैं तो 2 मिनट लगेगा कि यहाँ पे आके किसी को बोल दो म्यूनसिपालिटी का या किसी को, या फिर कि यहाँ का बाईलॉज, म्यूनसिपल बाईलॉज चेक कर लो कि तुमने सब कुछ से तुम्हारा घर जो है आधा इंच बाहर निकला है कि नहीं निकला है।
अच्छा, इतना पावर है। हाँ हाँ,
मतलब म्यूनसिपल बाईलॉज तो ही, म्यूनसिपालिटी में कोई CEO होगा वो, मतलब नॉर्मली एक जिले में म्यूनसिपालिटी का CEO जो है DM का नीचे ही रहता, मतलब सीनियरिटी वाइज नीचे रहता है। तो इफेक्टिवली वो ऐसा हो जाता है कि so many laws are there in India, her law में कहीं ना कहीं DM को लिखा हुआ है, हर लॉ में कहीं ना कहीं। और उसके बाद वो अगर वो किस न्यूसेंस वैल्यू के तौर पे बहुत ज़्यादा है सिमिलर, इसलिए लोग उसका एक कंट्रोल भी रहता है जिले में, जो लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल है, बाकी सारी चीज़ों का कंट्रोल। सिमिलरली पॉजिटिव रोल भी है क्योंकि हर एक स्कीम का इम्प्लीमेंटेशन हर एक कमेटी का उसमें वो रहते हैं। तो some of the, if you see some of the DMs, they focus more on the controlling aspect, which is also good. Encroachment removal है, माइनिंग है, या बहुत सारी चीज़ें हैं जो कर सकते हैं। Some of them work completely on the other side, जो मान लीजिए कि स्कूल का काम है या फिर कुछ इंटरवेंशन हेल्थ में करना है या कुछ इंटरवेंशन रोड में करना है, किस तरीके से हो। वर्क्स डिपार्टमेंट नॉर्मली थोड़ा अलग रहता है। फिर DM के पास कई कई जिलों में तो थोड़ा फ्री फंड्स भी देते हैं सरकार कि DM कहीं दौरा किया और वहाँ पे कुछ चेंज करना है तो कर सकते हैं। कुछ कुछ स्टेट्स में ही है, सारे स्टेट्स में नहीं है। तो एज ए रोल तो बहुत है DM के पास। वो मैक्सिमम टाइम पर उनका क्या है, क्योंकि इतना काम रहता है, ये इतना चीज़ें फोकस नहीं कर पाता है,
कैसे करेगा कोई एक आदमी?
पॉसिबल नहीं है। तो इफेक्टिवली क्या होता है कि जो अगला दिन का रिव्यू है, स्टेट गवर्नमेंट जो अगला चीज़ मांग रहा है या सेंट्रल गवर्नमेंट अगला रिपोर्ट क्या मांग रहा है, इसी चीज़ में मैक्सिमम टाइम निकल जाता है।
बस नहीं कर।
कई बार तो ये जो पब्लिक विजिट ऑफ टाइम रख नहीं पाते क्योंकि मीटिंग इतने ज़्यादा होते हैं, 100 कमेटी है, उसमें 20 कमेटी का भी मीटिंग अगर लेने लग जाए तो टाइम खत्म हो जाएगा। उसके बाद आपकी खुद की इतनी सारे रेवेन्यू के केसेस होंगे, लैंड के इश्यूज होंगे, बहुत सारे केसेस आते हैं कि फिर आप जो पॉजिटिव रोल करना चाहते हैं वो बहुत लिमिटेड जगह पे आप इनोवेशन के तौर पे करते हैं, जो इफेक्टिवली वही हो जाता है कि
<laughs> जो आपका मेन काम होना चाहिए वो एक छोटा सा एक इनोवेशन टाइप एक बन के रह जाता है।
हाँ मेन काम या ये ऐसे भी कह सकते हैं तो it effectively it becomes, मैं अगर कहूँ तो delivery, service delivery becomes a charity of a good officer. कि उसके एहसान पे है, कि एहसान नेगेटिव तरीके से नहीं कह रहा हूँ, actually he has to put in more effort, then only that good service delivery happens.
हाँ।
On an average अगर सिर्फ बिठा दो तो अपना जो जो आएगा वो हुआ है कि नहीं, ये हुआ है कि नहीं, बस चले जाओ, खत्म कर लो, तो उससे कुछ आगे नहीं आएगा। पर अगर सर्विस डिलीवरी अच्छे से होना है तो he has to put more effort than what is normally required, and then it becomes his decision, मुझे हर दिन इतना एफर्ट एडिशनल पुट करना है कि नहीं। तो तभी लोग india में सर्विस डिलीवरी भी बहुत ज़्यादा सप्लाई ड्रिवन है। कोई अच्छा ऑफिसर आता है तो कुछ चीज़ें होता है, उसके बाद ऑफिसर चला जाता है, जनता थोड़ी ना पूछते हैं कि भाई वो क्यों गया या फिर वो काम क्यों नहीं हो रहा है। जनता फिर ये बोलने लग जाते हैं अरे पिछले वाला जो है अच्छा था, वो तो दिल लेके दिल पे काम करता था, अभी ये तो कुछ भी नहीं करता, बैठा रहता है। उसके बाद अगर मान लीजिए उसके बाद कोई तीसरा आया, वो ना तो काम करता है फिर पैसा भी लेता है, तो लोग बोलने लग जाएंगे अरे पिछले वाला कुछ करता तो नहीं तो क्या हुआ, ये तो पैसे भी लेने लग गया। तो ये सप्लाई ड्रिवन है। ऑफिसर अगर अच्छा है तो कुछ होता है, नहीं है तो नहीं होता है। पर ये मॉडल शायद साउथ एशिया में ही ज़्यादा है, बाकी जगह पे आप देखेंगे तो इतना ज़्यादा कौन ऑफिसर है इससे कोई किसी को फ़र्क नहीं पड़ता।
डिलीवरी डिलीवरी है, डिलीवरी आई
सर्विस डिलीवरी तो डिलीवरी है, वो 85 से 90, 90 85 हो सकता है, 80 हो सकता है, पर जैसे यहाँ पे है कि 85 से सीधा 10 पे आ जाएगा, फिर मतलब उसके बाद कोई अच्छा आ जाएगा।
हो जाएगा। हाँ। <laughs>
तो एंड प्रायोरिटीज भी ऑफिसर के हिसाब से होता है।
हाँ।
मैं अगर आज आके डिसाइड करूँ कि नहीं यहाँ पे जो तारे हैं, तार जो बहुत सारे दिखेंगे, कोई किसी को इश्यू नहीं होगा आज, पर मैं जाके करूँ कि बाहर निकल के देख लो कितना ज़्यादा तार एक निकल रहा है, ये तो डेंजरस है, इसको ठीक करना चाहिए, तो करना शुरू किया, मेरा ट्रांसफर हो जाएगा, अगले बंदे को इश्यू नहीं लगेगा, उसको शायद कुछ और इश्यू लगेगा, उसको शायद कुछ भी इश्यू ना लगे, ठीक है अपना तरफ से जो काम आया है बस वो करो, अपने एडिशनल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो वो करते रहे, तो फिर वो मुद्दा तो खत्म ही हो गया, क्योंकि डिमांड ड्रिवन नहीं था, सप्लाई ड्रिवन था। तो
मन की मंशा थी कि मेरे को ये करना है।
हाँ अच्छे, मतलब it's a good thing, but कई बार वो सस्टेनेबल नहीं हो पाते, वो इंडिविजुअल इनिशिएटिव रह जाता है, उसका सस्टेनेबिलिटी नहीं होता है।
हाँ।
और शायद हमें भी ये करना मतलब होगा कि अगर हमें कुछ करना है तो उससे पहले वो जनता में डिमांड के तौर पे कैसे उसको क्रिएट किया जाए।
हाँ,
डिमांड के तौर पे अगर क्रिएट करोगे तो शायद आपका भी ट्रांसफर हो जाएगा तो भी वो काम होता रहेगा।
काम तो होता रहेगा। प्रॉब्लम यही है, होता ये है कि हमारे यहाँ पे लोग कभी, मतलब bureaucracy हो या पॉलिटिशियंस हो, they are all reflection of the society. समाज जैसा चाहता है वैसे ही वो लोग एक्ट करते हैं, और कभी समाज उन पर ना प्रेशर बनाता है, ना कभी वो बताता है कि हमको आज हमारी रिक्वायरमेंट है कि ये हाईवे बहुत बहुत अच्छा हाईवे बने या बहुत अच्छी सड़क बने, या जैसे आप गुड़गांव में देखेंगे तो स्ट्रीट लाइट्स बहुत कम है। अब स्ट्रीट लाइट्स बोलने वाले कितने लोग हैं जो actually can voice their opinion? वो कितने लोग डेमोक्रेसी में पार्ट ले रहे हैं और कह रहे हैं कि नहीं स्ट्रीट लाइट्स लगाओ, और सेफ्टी इशू बन जाता है बहुत ज़्यादा।
हाँ,
मतलब वाकई में लड़कियों को रात में गुड़गांव में निकलने में they feel very insecure है। ये तो फिर भी एक डिसेंट सेक्टर है जहाँ पे हम बैठे हुए हैं, but there are, I will show you so many sectors जहाँ पे रात को आपको it's completely dark after 7-8 and it's not good, but people they are not concerned about it. तो मेरे को लगता है लोग बहुत बड़ा प्रॉब्लम है in the whole system, in the whole system of stakeholders, equal problem are the people as well. What do you think?
see, it's easy to blame people like that, but it is also the responsibility of the leaders to make sure that the change happens. उस तरीके से जो जनता को ब्लेम करना, कोसना तो सबसे आसान है, वो अपने में ही अपना जीने का उसमें ही इतना जूझ रहे होते हैं, परेशान रह रहे होते हैं कि उनका।
इसलिए हमने इलेक्ट कराया आपको।
हाँ, देखिए, democracy is a very difficult project, बहुत मुश्किल प्रोजेक्ट है। लोग कई सारे डेमोक्रेसीज क्यों अथॉरिटेरियन स्ट्रक्चर में चेंज हो जाता है? क्योंकि democracy is difficult, democracy बहुत ज़्यादा मुश्किल है। उसमें आप एक नागरिक को एक्सपेक्ट करते हैं कि वो मुद्दों को समझे, उसके बाद वो सवाल उठाए, उसके बाद अपना डिमांड रखे और हर दिन ये करते रहे, फॉलो अप करे, अपने लिए बात करे, अपने ऑफिशियल से डिमांड करे कि हमारा ये हो। बल्कि अथॉरिटेरियन स्ट्रक्चर में एक सिंपल चीज़ वो नागरिक से एक्सपेक्ट करता है, वो है कि आप हमें फॉलो करें, ठीक है, हाँ, आप बस आप हम पे विश्वास करें, ठीक है, यकीन करिए।
जैसा बोल रहे हैं वैसा करे, ट्रस्ट करे। हाँ
तो हमारा जो है डेमोक्रेसी भी एक अथॉरिटेरियन डेमोक्रेसी टाइप है।
हाँ,
तो वैसे चुन के जाते हैं, उसके बाद अगर कोई एमएलए से मिलेंगे तो बोलेंगे अरे हम पे यकीन करिए ना, आप क्यों चिंता कर रहे हैं, हाँ हम बोल रहे हैं नहीं करेंगे कि आप क्यों चिंता, मतलब ये है कि आप पूछ क्यों रहे हैं बार बार, आप सवाल क्यों उठा रहे हैं, हम अपने चुन के, मतलब एक वो डेमोक्रेसी ऐसे लिव्ड रियलिटी हर दिन का जो डेमोक्रेसी है वो कहीं ना कहीं मिसिंग है।
करके देंगे।
वो डेली वो आना मुश्किल भी है वो आना, पर जब वो खत्म हो जाता है ना, तो धीरे धीरे लोग ये करते हैं, हाँ अरे उससे बेहतर लोग क्या सोचते हैं, यार वो सही नहीं था, उसके जगह पे इसको चुन लेते हैं, ठीक है। वो चुनना is their democracy, वो चुन लिया, कर लिया, उसके बाद हम उसको सपोर्ट करें, हमने इसको चुन लिया, अब हम इसको सपोर्ट करें, वो जो भी कहता है सही होगा, करता है सही होगा, कौन सोचता है इतना सब, किसके पास अपना काम करके ये करके आके फिर स्ट्रीट लाइट के बारे में सोचना, ये सोचना, उसके कंप्लेन करना, कौन करता है ये सब। तो वो लॉयल्टी वाला बेस में चले जाते हैं, हम लॉयल रहे, हमने जिसको चुना है हम उसका लॉयल रहे ताकि हम सवाल ना पूछे। वो ही चीज जो है डेमोक्रेसी को अथॉरिटेरियन उसमें लेके जाते हैं।
और वो हम देख रहे हैं वो
एक ही चीज, because authoritarian thing is easier on the citizens initially. Citizen पे इजी होता है क्योंकि ज्यादा डिमांड नहीं रखते जनता, जनता से एक ही चीज करते हैं कि हम पे भरोसा रखो, और वो ब्लाइंडली रख सकते हो उतना ब्लाइंडली रहो, और तुम उसके बाद जियो ना, तुम अपना काम देखो। ये सब फालतू चीजों में पढ़ रहे हो, ये नहीं हो रहा है, वो नहीं हो रहा, ये सही नहीं है, वो नहीं है, इकोनॉमी सही नहीं है, क्यों पढ़ रहे हो तुम? अपना लाइफ देखो, मैं देख रहा हूँ ना सब कुछ, मैं हूँ, तो आप भरोसा रखो।
इलेक्ट कर दिया ना, बस भरोसा रखो। हाँ
तो that becomes the authoritarian model. और अगर वो डिलीवर करने लग जाता है तो और ये लॉयल्टी बढ़ता रहता है। अगर मान लीजिए हाफ डिलीवरी भी हो जाता है तो लगता है भाई इससे बेहतर तो कुछ हो ही नहीं सकता, हम अपना काम करें, कुछ बोलना नहीं, हम बस इनको डिफेंड करते रहे ताकि ये ना हो।
हाँ
तो ये बहुत मुश्किल है। जो आपने कहा कि कंटिन्यूस पीरियड में सरकार से सवाल पूछना, अपनी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव से सवाल पूछना, वो करना, it is a continuous project जो कि मुश्किल हो जाता है।
हाँ
और हमारा सिस्टम्स भी उस तरीके का नहीं है जिससे कि हम उनको जाके है ना वो कर पाए। तो ये देखिए, आप जाएंगे स्ट्रीट लाइट के लिए तो कहाँ जाएंगे आप? शायद कमिश्नर के पास जाएंगे, है ना?
हाँ
आप अपना वार्ड मेंबर के पास थोड़ा ना जाएंगे।
हाँ
अपना मेंटालिटी भी ऐसा है कि हम इनको बोल के तो क्या फायदा, हमें ये करवाना है तो हमें शायद सीधा कमिश्नर के पास जाएंगे, जो म्युनिसिपल कमिश्नर है उनको बोलेंगे कि यहाँ पे जो वार्ड में है वो सही नहीं है।
हाँ
हम we are more inclined to go to the officer who is unelected than the elected representative.
हाँ representative. हाँ
But democracy works through them, not through the officer.
हाँ, आपको एमएलए के पास जाना चाहिए,
हाँ, आपको अपने एमएलए, अपना वार्ड मेंबर या जो भी जिनको आपने चुना है उनके पास जाना चाहिए कि वो बता के कि दोस्त यहाँ पे ये जरूरत है, आप ये करवाइए।
जो भी है जिनको आपने चुना है।
पर क्या है, system is officer driven.
Implementation आपके पास है,
हाँ, तो वार्ड मेंबर भी यही करेगा कि वार्ड मेंबर जाएगा फिर ऑफिसर के पास, फिर ऑफिसर से रिक्वेस्ट करेगा, ठीक है।
आपके पास। हाँ,
अब वो कोई बजट में है, प्रोविजन है या कुछ और है तो वैसे ठीक है, but otherwise officer can always find a way to get it done.
और इंटेंट भी होना चाहिए कि
इंटेंट भी होना चाहिए। तो ये डेमोक्रेसी हमें समझना है। हमें कई बार ये लगता है कि बहुत आसान है, हम सर्वे हो गया, टेकन फॉर ग्रांटेड लेने लग गया था डेमोक्रेसी को। ये बहुत खतरनाक है। डेमोक्रेसी एक हर दिन का मेहनत है और हम हाँ वो हर दिन लड़ते नहीं रहेंगे, बहुत आसानी से खो जाएंगे।
रोज का फाइट है, बैटल है।
बहुत सारे स्टेट्स आपके, कंट्रीज आपको मिलेगा जो आराम से इस तरफ गए हैं। तो जनता को खोसना मुझे नहीं लगता, पर ये कंटिन्यूस प्रोजेक्ट के तौर पर जनता को एम्पावर करना। देखिए, एक पटवारी के पास जाने से जनता डरता है, एक पुलिस वाले से देखने से जनता डरता है, तो और उनसे आप एक्सपेक्ट करते हैं कि वो अपना मुद्दा लेके डिमांड करे, हक से मांगे।
हाँ हाँ बिल्कुल, देखा ही है protest में हमने भी। <laughs>
वो हाथ जोड़ के अपना जो हक का राशन भी हाथ जोड़ के मांगता है।
हाँ कि दे दो, बहुत बड़ी बात बोली आपने।
हाँ, तो वो उनसे आप एक्सपेक्ट करते हैं कि, और उनको ही गाली दे आप कि वो नहीं कर रहे, उनकी जनता पार्टिसिपेट नहीं कर रहे उसके कारण है। नहीं, हमने वो सिस्टम हायरार्किकल इतना ज़्यादा बनाया है
फ्यूडल एकदम।
जिसमें आपका पावर डिफरेंशियल, आप प्राइवेट में कोई भी बंदा हो सकते हैं, पर अगर गवर्नमेंट में सबसे नीचे का मतलब हायरार्की में भी हो तो भी आपके बीच की पावर डिफरेंशियल बहुत हाई है। जो सोशल कैपिटल का शायद फुकॉल किसी का पढ़े होंगे, तो एक है शायद आप पैसा कमा रहे हैं, दूसरा है आपकी पावर, पॉलिटिकल कैपिटल, ठीक है। तो इकोनॉमिक कैपिटल शायद आपका अलग हो सकता है, आपके पास गाड़ी हो सकते हैं, आप अच्छे घरों में रह रहे होते हैं, पर जैसे ही कोई भी चीज़ पे आप गवर्नमेंट के उस पे जाते हैं तो effectively you become same, you become at mercy to the, you can convert your economic capital to use it.
There them and use it for the political.
हाँ, जो उनसे पावर लेने के लिए पैसा दे दिया, रिश्वत दे दिया, वो कन्वर्ट वो कर सकते हैं, बट अदरवाइज और पावर डिफरेंशियल बहुत ज़्यादा है। और गांव वगैरह में जाएंगे तो आपको ये बहुत ज़्यादा दिखेगा पावर डिफरेंशियल्स, जो एक फॉरेस्ट का गार्ड को देख के एक ट्राइबल को जो फीलिंग आता है, एक पुलिस कांस्टेबल को देख के जो वहाँ के कोई भी उनको लगता है, या वो समहाउ that आपस मतलब सोसाइटी से ही है तो सोसाइटी का ही पार्ट है और आपस में बेटर के लिए टाइम लगता है। वो एक और बात यह है कि हम जैसे जैसे ऊपर जाते हैं, हम as an officers also, people also, हम कहीं से बचना चाहते हैं। क्यों बहुत सारे लोग ias बनना चाहते हैं? वो क्योंकि अपना जो सिस्टम है जहाँ पे वो बहुत सारे रिप्रेसिव सिस्टम है या हायरार्किकल सिस्टम है, वहाँ से वो बचना चाहते हैं, अपने आप को उस सिस्टम से निकल के कहीं और एक पावरफुल पोजीशन पे ना चाहते। तो जब आप वहाँ से बचना ही चाहते हैं तो फिर वापस वहाँ के पार्ट तो नहीं हो सकता ना, तो वहीं से तो आप बचना चाह रहे हो। तो it becomes an escape route for many, this government job, this you know, it becomes an escape route, escape from the society, from the system which is otherwise very feudal. तो फिर आप क्योंकि एस्केप करके एक और पोजीशन में डालते हो तो आप इफेक्टिवली वही फ्यूडल सिस्टम की कहीं और पार्ट बन जाते हो। It takes a lot more effort and system के अंदर रहते हुए भी काम कर सकता है, पर सिस्टम के बाहर भी बहुत ज़्यादा काम होना ज़रूरी है।
And how do you मतलब आप ये how can an officer like you, आपके जैसा कोई कैसा इंश्योर करता है कि वो करप्शन फ्री रहे? Because हमें हमेशा से ही बताया जाता है कि आप करप्शन, आप एंटर करते हैं bureaucracy में ये सोच के मैं करप्शन नहीं करूंगा, specially in administrative roles, but inevitably system आपको करप्ट कर देता है। ये एक जनरल पब्लिक की, मेरे जैसे लोगों की को हमेशा से कहा जाता है। Maybe they are trying to normalise corruption by seeing this, and but what do you think?
ऐसा नहीं है। देखो, करप्शन अभी आपको कोई फ्रेंड आके कोई दिवाली के दौरान मान लीजिए कैशू नट्स और वो सब दिया, आप सरकार में नहीं है, आप प्राइवेट है, तो आप उसको करप्शन मानेंगे?
नहीं तो गिफ्ट है,
गिफ्ट है। उसने सिल्वर कॉइन दिया, गिफ्ट है।
गिफ्ट है, गिफ्ट है,
गोल्ड कॉइन दिया, गिफ्ट है। Apple का फोन गिफ्ट है।
हाँ गिफ्ट है।
ये चीज़ देख लीजिए। अब यही चीज़ अब मान लीजिए अब ias है, ठीक है। करप्शन मैंने जैसे नोटिस किया, हमें कोई बताता भी नहीं है, पढ़ाता भी नहीं है बात। हम लोग बहुत सारे लोग सीधा एक एग्जाम करते हैं, सीधा स्टूडेंट लाइफ से, फिर स्टूडेंट होते हैं, वहाँ से सीधा प्रिपरेशन शुरू करते हैं, बीकॉम बीए जो भी करने के बाद, बीई जो भी करने के बाद तुरंत प्रिपरेशन करते हैं, 2 साल 3 साल जो भी लगे, उसके बाद ias बन जाते हैं, या फिर पहले अटेम्प्ट में हो जाते हैं, जो भी ias बन जाते हैं। इफेक्टिवली एक स्टूडेंट लाइफ से आप सीधा ऑफिसर लाइफ में गए, आप बीच में कभी सिटीजन रहा ही नहीं। सिटीजन का लाइफ तो आपने जिया ही नहीं कि कैसे होता है। सीधा वहां जाने के कारण आपने कभी एक्सपीरियंस भी नहीं किया बहुत सारे इश्यूज। आपको एक करियर गोल था इफेक्टिवली,
एक माइलस्टोन था आपके लिए, तो एक एंड।
माइलस्टोन भी नहीं, एक एंड था, करियर गोल।
हाँ,
आपको जैसे मुझे ये बनना है, साइंटिस्ट बनना है टाइप, तो आप बन गए। अब मान लीजिए आपने कहीं जगह पे पोजीशन ले लिया, वो उसमें पहला ही दिवाली में आपके पास लोग आएंगे और बोलेंगे देखिए कैशू नट ले आएंगे बहुत सारा, तो आप मना करोगे? बोलेंगे गिफ्ट है, वो भी बोलेंगे आपसे हम थोड़े ना कुछ
एक्सपेक्ट कर रहे हैं,
हाँ ये तो आपसे कोई काम नहीं मांग रहे हम, आप तो दिवाली के दौरान हम आपसे एक रिवाज के तौर पे आप मिलने के लिए आए, आप इतना भी नहीं कर सकते।
तोहफा ही है। हाँ हाँ,
ये तो मतलब हम सबको आप मतलब वैसे मत देखिए कि आपसे कुछ काम के लिए आए हैं। तो वो शुरू हो जाता है, वो कभी सिल्वर कॉइन हो जाता है, कभी गोल्ड कॉइन हो जाता है, कभी दारू का बोतल हो जाता है, ठीक है, कभी कुछ और होता है। कभी तो लोग पहले पूछने लग जाते हैं कि आपको दिवाली पे चाहिए क्या, ठीक है, हम आपको गिफ्ट देंगे ही देंगे, तो आप पहले से बताइए कि आपको क्या चाहिए, ताकि शादी के टाइम पे वो नहीं होता यूएस वगैरह में कि आप बुक कर लो कौन सी गिफ्ट चाहिए।
हाँ। <laughs>
पर हम उस टाइम हमें नहीं लगता, जैसे आपने भी जवाब दिया, नहीं ये तो गिफ्ट है, तो मेजोरिटी ऑफ हम सबको ऐसे ही लगता है कि ये सब गिफ्ट है।
हाँ हाँ।
पेटी भर के आम आएगा, पेटी मतलब 4 आम देना पर 10 आम देना अलग बात है, अब एक साल का पूरा आम देना, ठीक है।
<laughs> बाघ आ गए हम गए सीधे।
हाँ, ये मतलब कोई भी चीज़ है, मैं सिर्फ आम की बात नहीं कर रहा हूँ, लोग सब गिफ्ट है बोल के ही करते हैं। एक रिलेशनशिप बनाने के लिए आप आए हैं तो आपको रिलेशनशिप, और हमें कोई नहीं बताता है कि भाई वहां से ही हम शुरू हो गए,
That is where it starts. हाँ।
because it is very benign, you are not expected कुछ आपसे रिटर्न में एक्सपेक्ट कर ही नहीं रहे, वो आके बस ये कह रहे हैं कि अरे दिवाली की शुभकामनाएं सेलिब्रेट लीजिए, जरा आपके लिए है ही नहीं, भाभी के लिए है, आपके लिए है ही नहीं, बच्चे के लिए है, इस आप क्यों ये कर रहे हैं, कहीं रहने दीजिए, आप मत लीजिए, इस तरीके से करते हैं। It's out of happiness, it's whatever be the case, but वहां से शुरू होता है, फिर ये कभी एंड नहीं होता, गिफ्ट कभी एंड नहीं होता। और
ये काफी लोगों को किक भी देता होगा मेरे ख्याल से, like they would get a high from this.
Yes of course, देखो इतने सारे लोग आते हैं हमारे दिवाली के टाइम, हमारे एक कमरा भर जाता है, लोग बोलते हैं हमारा कमरा भर जाता है गिफ्ट से, ठीक है। अब दिल्ली में कोई ऑफिसर के पास चले जाइए दिवाली के दौरान, दिवाली के एक हफ्ते बाद जस्ट चले जाओ, आपको भरा हुआ मिलेगा, <laughs> भरा हुआ मिलेगा आपको, क्योंकि वो नहीं, करप्शन वो समझते ही नहीं है इस चीज को। वो हो सकता है कि वो उनकी वर्जन सही है, हो सकता है मेरा वर्जन सही है, पर मैं उससे दूर रहना पसंद करता हूँ।
It's so normalised.
कई सारे ऑफिसर हैं जो इससे बिल्कुल दूर रहे, बिल्कुल ही बोलते हैं कि हम एक मतलब
No gifts please.
हाँ दिवाली के दिन किसी को अंदर ही नहीं आने देंगे, तो हमारी फैमिली के फेस्टिवल है, तुम चले जाओ, ठीक है। तो इससे अब आपको कोई से ने फोन दिया, ठीक है, अरे हम यूएस से आए हैं तो सोचा आपके लिए कुछ लेके आऊँ, आपका बेटा शायद चाहता होगा कि आपको फोन चाहिए, तभी ये किसी ने आके आपको फ्री दे रहे हैं, ठीक है। तो क्या लगेगा आपको? लगेगा हाँ ये तो हमसे तो कोई काम थोड़ी ना मांगा है। पर यही चीज़ अगला बार, अगले 10 दिन के बाद, 20 दिन, 1 महीना, तो पहले तो 6 महीने के बाद कभी किसी बात पे आएंगे, वो ऐसे तो करेगा ही नहीं, वो बोलेंगे कि दोस्त यार मेरा एक दोस्त आ रहा है, उससे मिल लेना, आपको जो सही लगता है, ठीक है, देख लेना, तो वो आएगा।
देख लेना,
अब आप उतना फ्रीली नहीं उसको उससे बात कर सकते जितना पहले आप कर सकते थे। आप जैसे वो आते हैं तो आप उससे फिर हाँ आइए क्या है, हाँ उन्होंने बताया था, ठीक है, क्योंकि ऑब्लिगेशन आपके मन में होता ही है।
एहसान हो जाता है मन में, थोड़ा ऑब्लिगेशन आ गया।
आपने किसी से भी एक चीज लिया है, पर हमें ये बताता नहीं है कि हम बहुत कितना जल्दी एक 22 साल का लड़का, 23 साल का लड़का ias बन जाता है, उसको कोई बताता नहीं है कि उसको वो पावर का फीलिंग, उसको वो सब चीजें, वो कोई इंटेंशनली करप्ट नहीं होता है, वो पावर के जो फीलिंग है वो आ जाता है। उसके बाद अब एक फोन है, अभी किसी से एक फोन लिया तो अगले बंदे से बोलेगा यार ये तो उसने दिया था सही नहीं था। अब कोई टिकट है, ठीक है, वो आप यहाँ पे कुछ बड़ा मैच चल रहा है, आपको टिकट चाहिए। So things start from here, and once you start from here then you start normalizing things. आप फिर उस चीज को हाँ, इसमें क्या, मैं तो कुछ गलत थोड़ी ना कर रहा हूँ, सही तो कर रहे हैं, और सही करने के लिए अगर कुछ वो मुझे अपना खुशी से देना चाहते हैं तो क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। फिर आप नॉर्मलाइज करते हो, ये तो मेरे जगह पे कोई और भी आता है तो ले ही रहा था, तो मैं क्यों मना करूँ, और एनीवे कर ही रहे, सब तो कर ही रहे, तो मैं क्यों मना करूँ, मैं अपना क्यों ना करूँ। तो इस तरीके का रैशनलाइजिंग होने लग जाता है, नॉर्मलाइजिंग होने लग जाता है, और ये आपको कहीं जगह मिलेगा सिंपल सिंपल चीज़ों में। और इसको एक्चुअली रोकने के लिए बहुत strong will power, strong character चाहिए। तो बहुत सारे ऑफिसर्स जो इसको रोक पाते हैं, they are really strong character wise, मतलब जस्ट ऑन फाइनेंशियल करप्शन, ठीक है, but then there is a danger of moral corruption. See the amount of pressure a person has to go through, then there is a moral corruption. The moral corruption becomes, then the lot of pressure is from the top, from your superiors, from your political bosses कि X करो, Y करो, Z करो, कोई पैसे की बात ही नहीं है उसमें, ठीक है, करना है। अब तुमको नहीं लगता है कि वो करना चाहिए, गलत है, तो अब कैसे उसको रोके? दो तरीके से कर सकते हैं आप, हाँ में हाँ मिला के कर लो, तुम्हारा क्या जा रहा है, ऊपर से आदेश आया है, या बोलो ना। अब ना बोलने का टेंशन है, क्योंकि आपके ऊपर प्रेशर बनता रहेगा, आपके दिमाग में कंटिन्यूस चलता रहेगा कि वो क्यों। उसके बाद अगला आपने मान लीजिए कोई छोटी सी एक गलती की है, एक बार आपने बोल दिया ना, आपका सुपीरियर भी ज़्यादा कुछ कर नहीं पाएगा, ठीक है, पर उसके बाद आ गया आपने एक छोटी सी गलती की कहीं पे भी, तब देखिएगा किस लेवल तक आपके ऊपर टूट पड़ते हैं। तो आपको लगेगा भाई ये तो इस बात के लिए सबको समझ में आता है, इस बात के लिए है ही नहीं, ये तो उस टाइम मैंने उनको ना कहा के लिए है। अब अगले बार जब दोबारा वो ऐसे कुछ काम बोलते हैं तो यार कौन पड़ेगा ये सब में, वो जो बोलते हैं कर लेते हैं, अपना दिमाग क्यों परेशान करना है।
सिस्टम ही उसको बर्बाद कर रहे हैं ना, मतलब पूरा।
ये वो भी सिस्टम ही है, वो भी देखो ये सब जो उसके साथ हो रहा है वो भी किसी और के साथ कर रहा होता है।
हाँ, वही सिस्टम ही है।
मैं तो अभी उसका रिसीविंग साइड से बताया, एज एन ऑफिसर वो भी किसी का सुपीरियर है, वो भी <laughs> किसी को यही सारी चीजें कर रहे होते हैं, ठीक है।
ओ गॉड, तो आधे चेन है ये तो।
हाँ, ये चेन है जिसमें you are just somewhere, you are not in nothing. So this becomes, फिर आप अपना मॉरल जो ओपिनियन है या इंडिपेंडेंट ओपिनियन है वो रखना बंद कर देते हैं। आपको लगता है ठीक है जो आता है करो। अभी जैसे दिल्ली की हालत है, दिल्ली पुलिस का इतने अच्छे ऑफिसर्स है इसमें, पर हेल्पलेस नहीं है।
हेल्पलेस है।
They decided to be helpless,
अच्छा, they can act but they decided not to act.
they decided to be helpless, and when police decides not to act, it is becoming complicit.
Okay.
Police बाकी एजेंसीज ना करने के एक डिफरेंस है, पुलिस जब एक्ट नहीं करते हैं तो effectively they are complicit, their inaction itself becomes a crime. तो ये जब आप मेंटल प्रेशर नहीं लेना चाहते कोई, अब दिल्ली पुलिस में क्या है, यहाँ पे कुछ गुस्सा हो जाएगा सीधा ट्रांसफर कर देगा अंडमान,
अच्छा, हाँ हाँ,
क्योंकि उनके कार्डर ऐसा है, मैं भी इसी कार्डर से हूँ, अरुणाचल, गोवा, मिजोरम, अरुणाचल, गोवा, मिजोरम, फिर अंडमान, लक्षद्वीप, पौंडीचेरी, दादरा नगर हवेली, दमन दीव, दिल्ली, चंडीगढ़। अब हो सकता है वो 5 साल बहुत मुश्किल से काट के मिजोरम उस फैमिली से दूर रह के, क्योंकि काटना ही बोलते हैं हम, ठीक है, हार्ड एरिया काट के आते हैं, ठीक है, जिसमें दूर जगह से फैमिली से ये सब करके दिल्ली आया और फिर अपना हीरोगिरी यहाँ पे करना चाहता है कि नहीं नहीं मैं सही काम करूंगा। उसको 15 दिन में ही बोलेंगे कि भाई यहाँ से तू निकल अंडमान, ठीक है, तू बोलेगा क्यों भाई मैं क्यों निकलूं, मरने दो, मेरा क्या है।
<laughs>
जब सरकार चाहता है, सरकारी नहीं चाहता, चुने हुए सरकारी नहीं चाहता है कि मैं किसी को बचाऊं, तो मैं क्यों करूं, मैं क्यों अपने ऊपर लूं ये सब। तो ये चीज जो है और कंटिन्यूस है, जो वो कह रहा है वो किसी और के साथ कर भी रहा होता है। मतलब ये मत सोचिए कि पूरा विक्टिम मत बनाइए किसी को भी, because जो बोल रहा है वो भी एक ऑफिसर है, ठीक है। अगर कोई ias के ऊपर बैठे हैं वो भी ias है, उसके ऊपर प्रेशर आता है तो वो नीचे पास करता है, या उसको खुद लगता है कोई चीज़ तब भी वो पास करता है। मैं भी हूँ, मेरे नीचे भी जो लोग हैं उसके ऊपर कर रहे हैं वो मैं कर रहा होता हूँ। तो I am not a victim, I am same at the same time I am a perpetrator also and a victim also, so and it is a chain. तो इसमें कहीं ना कहीं इंडिविजुअल होके इस चेन को ब्रेक करना, it's a huge mental effort. हाँ, ये मेंटल एफर्ट मतलब आपका कैरेक्टर इस लेवल तक स्ट्रांग है कि नहीं उसका चेक वगैरह तो नहीं होता है। तो नॉर्मली सर्विस में तो क्लियर होता है, एग्जाम के बाद एक आ जाता है। तो इस लेवल तक का मेंटल कैरेक्टर का मतलब टेस्टिंग भी नहीं होता है effectively. Then everybody tries to find, जैसे पानी जैसे हो जाता है, पानी डाल दो नहीं, ईजीएस्ट पाथ ले लेता है।
कहीं भी डालो वैसा हो जाएगा। अच्छा।
अब यहीं पे डाल दीजिए, वो अपना रास्ता ढूंढ लेता है कैसे निकलना है, तो निकलने लग जाता है। कौन सी आसान रास्ता है जिससे कि हम निकल जाए, तो हम हर एक चीज में ये निकलने लग जाते हैं। एंड that becomes effectively, अच्छे ब्यूरोक्रेट कौन है जो पकड़े ना जाए। <laughs> तो इस तरीके का एक एटीट्यूड और ये डेवलप होता है। I am not trying to give a very bleak picture in this thing also. There are lot of officers who do exceptionally well, ठीक है, maybe on one front, even doing on one front itself becomes a excellent thing, doing on multiple fronts becomes even bigger. तो इस सारे चीज के बीच में भी इतना एक, और सबसे बड़ी, ये सबसे ज्यादा एक ऑफिसर का मैं समझता हूँ वो है कि अप्रिसिएशन इतना कम होता है सर्विस में कि आप अप्रिसिएशन का एडिक्टेड हो जाता है। आप एक मान लीजिए एक डायलेमा है, सही करना है कि नहीं करना, आपका सुपीरियर ने बोला है कि ये करो, आपको लगता है नहीं करना चाहिए, नहीं करोगे तो अगला गलती पे आपको पकड़ के धो देंगे कहीं पे भी, शायद वो पब्लिक में भी हो सकता है, शायद कहीं भी हो सकता है।
बहुत सारे जगह पे आप देखते होंगे कि किसी मिनिस्टर ने किसी ऑफिसर को पब्लिकली गाली दिया, वो उस बात के लिए नहीं होता, कोई और बात के लिए होता है जिसका गुस्सा जो है वो सड़क पे निकाल रहे होते हैं, ठीक है, तुमको मैं दिखाऊंगा वाला। तो वैसे सिर्फ वो नहीं है, सुपीरियर्स भी करते हैं, सब लोग करते हैं। दूसरे तरीके का डायलेमा में आप उस आसान है कि हाँ में हाँ करो, और हाँ में हाँ करो तो एक और चीज़ होता है, हाँ, तुरंत जो है आपका सुपीरियर बोलते हैं हाँ बहुत अच्छा, अरे तुमने क्या सही तरीके से उसको संभाला, वेरी गुड, ठीक है। अब वो वेरी गुड का या फिर पैट ऑन the back या पीछे पीठ पे थपथपाई करने का आपका एक आदत बन जाता है। तो अगले बार एक डिसीजन जब चाहिए होता है तब आप तुरंत सोचते हैं कि किससे मुझे वो वाहवाही मिलेगी, किससे मुझे अप्रिसिएशन मिलेगी। और तो अप्रिसिएशन जो एक सुपीरियर से है वो गलत भी क्योंकि हो सकता है, गलत काम के लिए भी हो सकता है, सही काम के लिए भी हो सकता है, कंफ्यूजिंग काम के लिए भी हो सकता है कि सही है गलत है, इसके बीच की भी हो सकता है, पर तुरंत आप उसके एडिक्टेड हो जाते हो। Then you start working for that continuously. तो जो इंट्रिंसिक मोटिवेशन की जगह पे आप एक बाहर की, और वो बाहर किससे मोटिवेशन मिल रहा है, कभी पैसा हो सकता है, कभी सुपीरियर के वाह हो सकता है, कभी मीडिया अटेंशन हो सकता है, फिर तुरंत उसके और पे आप काम करने लग जाते हो। तो effectively the power differential is very high इस दौरान। और फिर ये जर्नी में कंटिन्यू, ये सबके बीच में भी there are lot of people. I consider this addiction to pat on the back as more dangerous, because if you are a competent officer and you know it's like you become a bulldog kind of a thing, bulldog or a Doberman or whatever, कि आप अपना ऑनर के साथ एकदम वो है, but you can attack anybody else. Powerful है, कॉम्पिटेंट है, गुड बॉय वाला चाहिए आपको अपना ऑनर से, तो गो अटैक बोलेगा तो वो किसी को भी काट देता है, कि वो नहीं सोचता, क्योंकि वो सिर्फ चाहता है कि अपना ऑनर जो है, ऑनर से उसको अच्छा गुड बॉय मिले, और इसीलिए वो किसी को भी काटने के लिए तैयार हो जाता है। तो that they are the most dangerous people, those who are honest, because और कोई इसको पकड़ नहीं सकता, competent, but they are so blind to everything else and they only obey the superior's orders.
Rules, हाँ, they don't care about the rules, correct.
Superior's orders, not rules. They don't care about rules. They are personally honest. They are highly competent, but they only care about what their superior says. Without own moral conscience or moral thing. So that becomes a more dangerous aspect of bureaucracy.
And एक ऐसा इंसिडेंट या कोई है आपके दिमाग में जब आपके पे बहुत ज़्यादा प्रेशर था एंड समथिंग आपको वो चीज़ नहीं करनी थी and there was a very huge pressure on you and you decided कि यार मेरे को नहीं करना ये?
No, ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट्स हैं, बहुत सारे हैं,
कोई एक one, can we talk about one such incident that affected you most maybe?
Multiple है। एक जगह पे था, I will not take the area और नेम्स और एनीथिंग, क्योंकि दो they are all in some way.
हाँ,
एक जगह पे था कि मैं एक फूड एंड सिविल सप्लाईज के उस पर काफ़ी काम कर रहा था। राशन का, LPG cylinder का कुछ टाइप स्कैम टाइप लग रहा था मुझे, तो उस पर बहुत ज़्यादा seriously I was trying to say कि this is not correct and something इस पर करना चाहिए, और हमें इंटरवेंशन भी करने लग गया। और उससे जो है, जो डिपार्टमेंट के मिनिस्टर है या जो हेड है, जिसको भी आप कहें, उनको बहुत परेशानी होने लगी। तो उन्होंने फ़ोन करके बोला, बहुत एक फनी इंसिडेंट बता रहा हूँ, उन्होंने फ़ोन करके बोला कि कन्नन अपना लिमिट में रहो, तुम बाहर निकल के करने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारा जो काम है वही करो। तो बोला सर नहीं, मेरा काम ही है इसलिए मैं कर रहा हूँ। नहीं नहीं, तुम्हें इसका कॉन्सिक्वेंस नहीं पता चलेगा, मैं जो बोल रहा हूँ सुनो और ये करो, जो बोल रहे हैं उतना ही करो, उससे आगे करने की ज़रूरत नहीं है। तो और सर्विस में क्या है ना, ये सर आप किसी से सुनते हुए देख लीजिएगा, अपना सुपीरियर से, कोई कांस्टेबल के पास जाके खड़े हो जाइए, ठीक है, या कोई SHO के पास, अपना DCP का फोन आएगा या फिर कोई ias से कोई ऑफिसर है जिससे भी आएगा, तो सिर्फ एक ही चीज़ बोलता है, sir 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 sir, ये सही होता है पूरा कॉन्वर्सेशन, क्योंकि you are not expected to counter, say your opinion, say आप डिसएग्री कर रहे होंगे, आपको लगता होगा सही नहीं है, पर आपसे एक्सपेक्टेड सिर्फ sir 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 यही है, कितना बार सर बोलता है।
Counter them,
तो आप जब उल्टा बोलने लग जाता है कि सर पर ये सही नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, तो वो तुरंत इरिटेट हो जाता है, because there आदत नहीं है कि वापस कोई पलट के बोल दे अरे भाई ये we are all like individuals, तो हमारा अपना ओपिनियन तो अलग हो ही सकता है आपका और मेरा, और जस्ट because आप सुपीरियर है इसका मतलब ये नहीं है कि मेरा ओपिनियन के वैल्यू नहीं है, नहीं है तो फिर मेरा रहने का ही मतलब नहीं था सर्विस में।
जो आदत नहीं है उनको। देखो आए क्यों मैं,
हाँ, तो बोले कि मैंने बोला कि सर ठीक है, आपको लगता है तो ट्रांसफर करवा लो, मुझे तो यही करना है। <laughs> तो मिनिस्टर कहता है ऐसा नहीं है कि मुझे मेरा मन नहीं है तुमको ट्रांसफर करने का, <laughs> पर यह है कि और कोई कॉम्पिटेंट ऑफिसर अभी है नहीं। <laughs> तो वो सीधा बोला, मुझे अच्छा भी लगा, देखो कितना गुस्सा होने के बावजूद वो आपको बोल रहे हैं कि ऐसा नहीं है, मैं काफी टाइम से सोच रहा हूँ तुमको ट्रांसफर करना है, पर कोई है नहीं अभी, तो फिलहाल तुम कंटिन्यू करो पर ये मत करो। <laughs> तो मैं बोला ऐसा नहीं हो सकता, फिर गुस्सा होके रख दिया। दूसरे एक जगह पे था जब किसी को जेल डालने के लिए बात हो रहे थे, ऐसे कलेक्टर अब DM के पास पासा के पावर होते हैं 6 महीने तक, तो काफ़ी प्रेशर था कि आप 2 लोगों को इलेक्शन से पहले जेल डाल दो। मैंने मना किया। उसके बाद तो हर तरीके से मीटिंग हो गई, तुम क्यों नहीं कर रहे हो, तुमको क्या, तुम्हारा क्या इश्यू है, तुम्हारा क्या इंटरेस्ट है इसमें, ये है वो है, हर, क्योंकि दूसरे तरीके से भी कर सकता है ना, आपने जेल डाल दिया, तुमने क्या उससे पैसा लिया है, तुमने क्या, तो उल्टा तरीके से भी प्रेशर डाल सकते हैं।
जैसे आप देखते हैं अभी कोई आवाज उठाता है सरकार के खिलाफ तो डायरेक्टली वो अटैक नहीं करते, वो आप पे डिफेमेशन केस डाल देंगे, मीडिया ट्रायल्स कर लेंगे आपके ऊपर।
हाँ पूरा, हाँ, तो ये इस कर, हाँ जरूर, तो ये शुरू हो जाता है। तो हमने तो यही बोला है कि देखिए सर वो तो DM के पावर है, ये तो कोई सीनियर की पावर है नहीं। तो मुझे जब तक सेटिस्फैक्शन नहीं होगा कि उनको 6 महीने के लिए, क्योंकि बिना ट्रायल की भेज रहे होते हैं, बिना ट्रायल के।
बिना ट्रायल के।
हाँ, तो आप उसमें 2 हफ्ते या 3 हफ्ते के बाद कोई आपका बोर्ड, एक बोर्ड में आप जा सकते हैं, कोई एडवोकेट वाला ट्रायल भी नहीं है, सिंपल सोचिए, just the powers that are there.
बाप रे। तो आप उठा के मुझे कल के कल विदाउट एनी,
किसी को हाँ, 2 हफ्ते के बाद शायद छूट जाएंगे आप, क्योंकि आप बोर्ड में जाएंगे तो, पर 2 हफ्ते तो कोई ट्रायल नहीं।
हाँ नहीं, हाँ, और फिर आप पे जो स्टिग्मा लग गया,
आपके बीवी बच्चे सब है, आपकी इधर से मैं उठा के अब 2 हफ्ते में जेल डाल दूंगा, सोचिए।
तभी सब बोलते हैं कि you know be wary from politics.
नहीं, it is not about that. इसको फाइट ही करना होगा, ये सारे चीज़ों को फाइट करना होगा। ये एडमिनिस्ट्रेशन में 90% थिंग्स विदाउट ट्रांसपेरेंसी अंदर ही अंदर होता रहता है, तो ये सारी चीज़ें बाहर आना जरूरी है। और वही इसलिए तो डेंजरस है जो आरटीआई जैसे कानून जो आया, उससे जब हम पीछे जा रहे हैं, so that is actually not RTI going back, that is entire democracy going back, the country going back.
The country going back, oh my god, yes,
तो ये चीज़ हमें लगता है कि हमारे लिए एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के लिए आरटीआई एक बहुत बड़ा, मैं UPSC की तैयारी करते हुए आरटीआई डालता था, हर जगह मिनिस्ट्री में सब जगह डालता था, और मैं जानता हूँ कि आरटीआई का कितना बड़ा एक पावर होता है, और मैं ब्यूरोक्रेट के लिए कितना अच्छा होता है, क्योंकि आप कुछ गलत काम नहीं करना चाहते हैं तो आप जरूर ये बोल सकते हैं कि सर इस पे तो कल आरटीआई आएगा और मेरे ऊपर ही, इसके ऊपर हम सबके ऊपर पड़ेगा।
role right. तो हमने आरटीआई ही हटा मारा।
हाँ, नहीं तो जो करना नहीं चाहता है, मैं समझता हूँ जितना ज़्यादा पब्लिक प्रेशर, जितना ज़्यादा protest, पब्लिक protest, जितना एक अच्छा ब्यूरोक्रेट के लिए ये सब बहुत ज़्यादा काम का चीज़ है, क्योंकि वो अकेला ना नहीं बोल पाता।
हाँ, वो लड़ नहीं सकता क्या सिस्टम।
तुम सिर्फ तुम्हें क्यों पड़ी है भाई, देश में किसी को इश्यू नहीं है, तुम जो करना है कर लो। मान लीजिए 500 घर तोड़ने का डिसीजन लिया, ठीक है, आपको लगता है भाई क्यों तोड़ रहे हो, वैसे तो हजारों चीज़ें हैं, आप जितने भी एनक्रोचमेंट आपको दिखेगा, एनक्रोचमेंट ड्राइव मान लीजिए गुड़गांव में देख लीजिए, आपको बाईलॉ के वायलेशन में बहुत सारे आपको मिलेगा यहाँ पे, ठीक है, बड़े बड़े मॉल्स में भी मिलेगा, पर एनक्रोचमेंट रिमूवल के नाम पे मैक्सिमम जो है, जो ये आपके रेडी और जो थैले, यही होता है,
हाँ, ये तो बहुत देखा है मैं तो, मैंने मेरे घर के पास की मार्केट में देखा है, सबसे रेडी वाले सबसे ज्यादा पिटते हैं बेचारे।
ये वही पिटते हैं, उन्हीं को हटाते हैं, ठीक है।
हाँ
आपको लगता है कि एनक्रोचमेंट सिर्फ वही है, आपके एनक्रोचमेंट इस लेवल तक इसी शहर में होगी, इतने बड़े बड़े एनक्रोचमेंट जिस पे आप टच नहीं करेंगे, पर एनक्रोचमेंट रिमूवल के एक्शन आपको करना है तो जो गरीब है उसको हटा दो, ठीक है, उसको तोड़ दो, उसको अच्छा भी लगता है तो सामने साफ कर दिया वो साफ।
हाँ, थोड़ा पावर भी दिखाते हैं, और वो बेचारा जैसे तैसे 1000, 1500, 2000 का तो वो रिश्वत देता है।
ये भी चीज़ है कि वो आ जाता है कि वो बन जाएगा, सब कुछ ले लेंगे यहाँ से, सब कुछ बंद, मतलब है ना, ये अभी आज हम ये नहीं एक्शन लेंगे तो पूरा, अरे आप एक्शन लेना है तो मैं समझता हूँ जो मैं मोस्ट पावरफुल है वहां से शुरू करो, आपका इतना पावर है तो शुरू कर लीजिए वहां से, नहीं है तो गरीब के पीछे क्यों पड़ रहे हो, दोनों को इग्नोर करो, आप एक को इग्नोर कर रहे हो तो दूसरे को भी करो, कम से कम वो तो अपना पेट भरने के लिए कर रहे हैं।
वहाँ
पर मान लो आप ये करते हैं कि आप ना, मतलब you know you start saying this, it becomes slightly <laughs> difficult in all these scenarios. तो हाँ, बहुत सारे इंसिडेंट्स है जिसमें ना कहने को पड़ा है, और मेरा तो ये चीज़ में क्लियर था, बल्कि उसका बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस भी आया है। ना कहने के कारण अगला दिन किसी और चीज़ पे नोटिस आता था, तो बट नोबडी केयर्स, आता रहेगा। कॉन्सिक्वेंसेस है, ये चीज़ सोच के मत करो कि हम सही काम करेंगे और सही काम का बुरे कॉन्सिक्वेंसेस नहीं होंगे, ये तो नहीं होता। आप सही काम के लिए आपको लगता है कि सही है और पर आप किसी के खिलाफ खड़े हो तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस बुरे होते हैं, और पीरियड ऑफ टाइम वो अच्छे हो जाते हैं नहीं हो जाते वो मैं नहीं जानता, पर अगर आपको लगता नहीं है कि वो बुरा कॉन्सिक्वेंस नहीं होगा और आपको लगता है कि वो लेने का आपका कैपेसिटी नहीं है, तो फिर इश्यू यही है ये, और कंटिन्यूस है, ये कोई एंड नहीं होता। आपका स्टैंड जितना जल्दी आप क्लियर करते हो सर्विस में, उतना ज़्यादा आपके लिए लाइफ आसान होता है। आप स्टार्टिंग में ऐसे ऐसे रहते हैं तो इम्पॉसिबल है कि 19-20 में रहते हैं तो इम्पॉसिबल है कि आप बाद में 20 पे आ जाए। आप शुरू करना ही 20 से है आपको कि मैं नहीं सुनूंगा, आपको जो करना है करो। ये इंप्रेशन बन जाएगा कि ये कोई वो है, वैसा नहीं है, ऐसा नहीं है, पर आपको वही से भी मिलेगा जो लोग बोलेंगे कि हाँ यार ये सुनता नहीं है पर काम करता है, क्योंकि काम करने वाले लोग भी बहुत कम है, बहुत ज़्यादा कम है। लगता होगा कि वैसा है, पर bureaucracy में काम करने वाले लोग भी बहुत कम है। तो कुछ वही कुछ अच्छे लोगों की जो एक वो है जो पूरा बर्डन उठा के काम किए जा रहे हैं इस पर अभी। बट इसलिए मैं सस्टेनेबल भी नहीं लग रहा था। बाहर निकल के सवाल पूछना और सवाल उठाना और जो लड़ाई बाहर से लड़ाई जाना है, मुझे लगता था वो ज़्यादा ज़रूरी है। तो
तो one question, then I go to the section जहाँ पे मैंने मेरे इंस्टा पे एंड मैंने लोगों से सवाल करे आपके लिए।
हाँ, Okay.
They have asked some questions to you. So one question is कि चेंज ऑफ गवर्नमेंट से आप लोगों को कितना इफेक्ट पड़ता है?
चेंज ऑफ गवर्नमेंट से इफेक्ट पड़ता है और नहीं भी पड़ता है। सम are good people जिनका दोनों तरफ से मतलब वो होता है, तो वो for them it does not make much difference. कुछ लोगों के लिए देखिए, सरकार दो तरीके से काम करता है, एक नेपोटिज्म के बेसिस पे, एक आइडियोलॉजी के बेसिस पे। तो नेपोटिज्म में क्या है, अगर आप इनको पहचानते हो तो रखेगा, दूसरे एक आइडियोलॉजी आपका हमारे साथ मिलते हैं तो रहेगा। तीसरा है कि अगर ऑफिसर कॉम्पिटेंट है तो दोनों चाहेंगे, हाँ दोनों चाहेंगे कि इधर रहे या फिर कम से कम उधर ना रहे तो कम से कम कहीं एक जगह जो है जहाँ पे काम कर सकते हैं। बहुत सारे bureaucracy जो है ऑलरेडी बहुत लेवल तक पॉलिटिसाइज था बहुत सारे स्टेट्स में, तो उनके लिए तो क्या होता था, जैसे सरकार बदलते थे तो पूरा चीज़ें बदल जाते थे, सारे ट्रांसफर होते थे। बल्कि मैं समझता हूँ कि सरकार का चेंज होने पे ट्रांसफर होना जरूरी है।
अच्छा,
हाँ, मैं ये मानता हूँ।
to keep the system clean, मतलब
सिस्टम क्लीन ऑल्सो क्या होता है, ऑफिसर्स का भी अपना एक कॉटरी बन जाता है। तो जैसे मैं एक एक स्टेट में हूँ जहाँ पे 15 साल से एक गवर्नमेंट था, वहाँ पे मैं एक कलेक्टर रहा हूँ। वहाँ पे जब मैं कलेक्टर रहता हूँ तो मेरे साथ जो लोग आके मिलते हैं वो वही लोग होंगे जो उस प्रीवियस गवर्नमेंट के जो सपोर्टर्स होंगे, उसमें इन्फ्लुएंसर्स होंगे, वही लोग आपसे मिलने लग जाते हैं, क्योंकि उनको ज़्यादा हक से आपसे मिल सकता है, तो वो मिलते रहेंगे। अब आपको मैंने नहीं हटाया, फिर आप वही कंटिन्यू कर रहे हो, तो सरकार ऊपर चेंज हो गया, पर आपसे जो मिलने वाले लोग हैं ना वो वही रह गया, वही लोग आपसे आके मिलते हैं, आपका एक अपना कॉटरी बन जाता है, एंड वो coterie starts influencing you. I am not saying transfers are not punishment, but as a transfer just you go from you to the nearest district, जैसे सरकार ने पे, तो वहाँ पे जो लोग आपसे मिलेंगे वो नए तरीके के लोग मिलेंगे, और अल्टीमेटली डेमोक्रेटिक एक्सप्रेशन वहाँ पे दिखना चाहिए कि कौन आपसे आके मिल रहे हैं, कहाँ से आपको इन्फ्लुएंस आ रहा है, कहाँ से आपके किस तरीके के बातें आपके कान में आ रहे हैं, वो आना जरूरी है। नहीं होता तो सरकार बदलने से कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, आपका जो प्री कॉटरी है वही चाहिए, वही लोग आपसे बात करेंगे, वही लोगों से आपका मुलाकात होगी, वही न्यूज़पेपर वाले आपसे। तो इसीलिए मैं मानता हूँ, मतलब हो सकता है मेरा friends in the bureaucracy agree ना करे, मुझे लगता है कि सरकार चेंज करने से ट्रांसफर्स होना, not in complete और but at least field level पे तो होना जरूरी है।
Got it. Great. Thanks, Anand. I'll just quickly move to questions that listeners have.
Okay,
So Ajay wants to know ki, are you going to join any political party in the near future?
I have not decided. I think what I am doing is, मतलब जो लोगों से जाके बात कर रहे हैं ये सारे politics ही हैं, इलेक्टोरल politics शायद नहीं है या पॉलिटिकल पार्टी शायद नहीं है, पर I am actively involved in politics and I think anybody who is vocal about what is good for the country, what is bad for the country, is actually engaged in politics. हमारा ऑब्सेशन टाइप हो जाता है कि इलेक्टोरल politics के साथ, ये पॉलिटिकल पार्टीज के साथ। जब मैं resign किया था तब तो I had no clue कि 5 महीने के बाद मतलब मेरा फिर भी लोग मेरे बात सुनना भी पसंद करेंगे। मतलब resign किया था तब तुरंत मैं निकल के लोगों से पूछा था कि नौकरी क्या मिल सकता है। सब जगह मैं फ़ोन करके बोल रहे थे कि how can I survive. और उस दौरान यही था, इतना छोटी सी एक एम थी कि कम से कम कई जगह जाके ये 370 के बारे में तो ज़रूर बात करेंगे कि मुझे क्यों लगता है कि हमने गलत किया है, बाकी जगह पे जाके बात करेंगे। और दूसरी बात लगा था कि एक नौकरी तुरंत ढूंढना है। पर धीरे धीरे जो है वो चीज़ बदलते गया और अभी जैसे करीबन 19 स्टेट्स, 18-19 स्टेट्स ट्रैवल कर चुका हूँ और 70 जिला टाइप कवर हो चुका है। 70 जिला जो मेरे ख्याल से कभी मैं नहीं जगह जाता, वहाँ भी जाके लोगों से बात की है। तो अभी बहुत ज़्यादा चेंज हुआ है, तो ये चेंज के लिए भी मैं प्रिपेयर्ड नहीं था। तो आगे क्या होगा उसके लिए भी मेरा कोई क्लैरिटी नहीं है। कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करना है या बाहर रह के कुछ नौकरी करना है, क्योंकि अल्टीमेटली मिडिल क्लास एक बैरियर होता है वो कि you need a secure job, बाकी सब कुछ साइड साइड में हो सकता है, बट आपको एक नौकरी चाहिए। तो वो मिडिल क्लास बैरियर है मेंटालिटी में मेरा भी। शायद मैं उसको तोड़ पाया तो कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर पाऊंगा, अगर नहीं तोड़ पाया तो I find a job and <laughs> do something, या फिर कहीं पे कुछ सोशल एक्टिविस्ट के तौर पे ही काम करें, वैसे कोई एनजीओ या किसी ज्वाइन करे, वैसे करें, but I don't know, not say.
एनजीओ ज्वाइन करके। Vinayak wants to know कि आप फाइनेंशियली कैसे सस्टेन कर रहे हैं।
फाइनेंशियली तो मैं बिल्कुल देखिए, जैसे पहले भी resign मैंने बताया था, तो वाइफ is working, तो घर तो उससे चल रहा है बेसिकली, और मेरा जो ट्रैवल एक्सपेंडिचर्स है जहाँ पे भी जा रहे हैं वो तो वहाँ के, जहाँ मैं जा रहा हूँ, जैसे दिल्ली आया तो या यंग india करके उनका मार्च के लिए आया था, तो उन्होंने मेरा टिकट बुक किया था इधर आने का।
जहाँ आप जा रहे हो। हाँ,
तो और इस दौरान करीबन सस्टेन तो नहीं कर रहे हैं क्योंकि इस दौरान 3.5-3.5 लाख रुपए मेरा खुद का खर्चा हुआ है, तो 3 FD मुझे तोड़ना पड़ा है इस दौरान ट्रैवल करते हुए। अभी जैसे कल आया इधर तो ये कोई किसी ने स्पॉन्सर नहीं किया है, तो मैं अपना पैसे से आ रहा है, तो वो चीज़ जो है सस्टेनेबल नहीं है, फिनेंशियली सस्टेन नहीं हो रहा है, पर ब्लीडिंग जो है बहुत लेवल तक रोक दिया है। पहले मैं अपने पैसे से टिकट लेके जाता था, अभी फिर समझ में आ गया कि वो पॉसिबल नहीं है, तो लोगों को कहने लग गया कि नहीं आप टिकट लोगे, आप पूरा करोगे, तो that is the only thing I am doing as of now, so it's not sustainable.
ऐसा कभी लगा कि कुछ कैश्यूज रख लेते उस टाइम पे तो शायद आज काम आते
<laughs> शायद वो रहने करने लग जाते तो शायद आज का दिन ही नहीं होते।
या यहाँ पे नहीं होते।
हाँ,
हाँ, great. One question Utkarsh is asking कि आपको ड्राइव क्या करता है to go so far, quit your job and बहुत लोग ऐसा करते नहीं है, so what is your drive?
I don't know, I think the same drive that put me into the service, या सेम ड्राइव जो फ्री स्केल में काम करते हुए हर दिन हम तीन लोग थे, मैं, दर्शन और विकास। मैं आज भी सोचता हूँ कि मुझे क्रेजी लगता है, मतलब हर दिन नौकरी के बाद आके 2-3 घंटे बच्चों को पढ़ाते थे, हर दिन, सैटरडे संडे के काम नहीं, हर दिन। और उसके बाद हमें, क्योंकि it was a very VLSI design बहुत टफ जॉब था, और वो सब भी अपने अपने कंपनीज में थे, हम लोग कई बार वो पढ़ाने के बाद वापस ऑफिस जाना पड़ता था रात को 1 बजे तक, 2 बजे, क्योंकि 6 बजे निकल गया, 9 बजे तक काम था। हम लोग वो तो कंपनी में बोल रखे थे कि 6 बजे तो मैं निकलूंगा, मतलब निकलूंगा, बाकी मैं आके काम कर सकता हूँ। तो उस टाइप से चल रहा था। मतलब मुझे याद है किसी ने बोला था कि you will get burnt out, तो मैं बोला था I am ready, there is no other way, somebody has to burn out, then only things will happen.
Burned out.
ये बर्निंग आउट से बचना, अपने आप को प्रिजर्व करते हुए हम सब कुछ कर सकते हैं। I think I felt at that point of time कि नहीं हो सकता। तो उसके बाद जब सर्विस का प्रिपरेशन था, तभी मैंने पैसे के बारे में नहीं सोचा। मुझे याद है कि मैं किताबें खरीदा हूँ, करीबन 1 लाख से ऊपर की किताबें खरीदे होंगे उस दौरान, क्योंकि फ्री स्केल से पैसा मिलता था, और सारे किताब गए आज कहीं रखा, क्योंकि घर नहीं था, हम लोग इधर से उधर रेंट पे घर पे रहे, एक जगह छोड़ दिया, सारे किताब गए। Two things I think I am not much worried about money.
I think money is something when you decide to make, I think it will come. It is not, and you don't have an expectation कि आपको कोई बहुत सिर्फ लाइफ में थोड़ा म्यूजिक चाहिए, थोड़ा खेलना है, that's all very limited things in your life जिससे आपको प्लेजर मिलता है, other than the things that you are doing. Second is, I think you find this motivation in doing these things, not in some results, पर ये करने में ही आपको शायद मिलता हो, पता नहीं। I don't know what is a drive. It is out of desperation also at times कि आपको लगता है कि अब नहीं करेंगे तो कब करेंगे। और ये सवाल किसी ने पूछा है कि भाई तुम क्या, मेरा दोस्त ने कहा था बैचमेट, शायद तुम सबको गाली दे रहे हो, तुम कर क्या रहे हो, तुम तो कुछ नहीं कर रहे हो, तुम भी अपना नौकरी कर रहे हो, तुम बाकी सबको गाली दे रहे हो, क्यों फिर गाली देना बंद करो ना। तो ये भी सही है, सबको गाली देते रहो, मैं कुछ कर नहीं रहा हूँ। ये भी बात मैं समझा कि हमें इस बात से दिक्कत नहीं है कि मतलब हमें इस बात से दिक्कत है कि सामने वाला मेहनत क्यों कर रहा है, क्योंकि हम मेहनत नहीं करना चाहते हैं। ठीक है, आपको लगता है कि नफरत की राजनीति कोई कर रहा है, पर वो मेहनत तो कर रहे हैं। प्यार का राजनीति आप करना चाहते हैं, पर आप मेहनत नहीं करना चाहते हैं। प्यार जितना आसान है नफरत का राजनीति करना, मतलब उससे डिफिकल्ट है प्यार की राजनीति करना, पर उसके लिए दुगनी एफर्ट आपको डालना पड़ेगा और उसको आपको डालते रहना पड़ेगा।
हाँ, मतलब कोई पॉलिटिकल पार्टी बोल दे हिंदू मुस्लिम भाई भाई, तो <laughs> उसको कोई वोट नहीं देने वाला।
हाँ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हिंदू मुस्लिम भाई भाई कह के वो एक्चुअली वो फीलिंग अंदर लाना और उनमें वो भाईचारा डेवलप करना, या फिर कुछ लार्जर नेशन की पर्पस का आइडेंटिटी क्रिएट करना रिलीजियस की आइडेंटिटी के ऊपर, ये सब बहुत बड़े काम है, इसमें मेहनत करना पड़ता है।
हाँ,
मेहनत नहीं करोगे शायद मैं भी थक जाऊंगा, ये ऐसे पॉसिबल नहीं है कि शायद इस तरीके से करना। पर मेरा इतना है कि बहुत सारे लोग, जैसे हम देश अभी जैसे RTI के अरुणा रॉय और इन लोग सब मिलके लेके आए हैं, नरेगा के काम जो है बहुत सारे लोगों ने मिलके बाहर से प्रेशर करके लेके आए। तो there are lot of people जो बाहर से हम बिना देखते हैं, वो कंटिन्यूस 20 साल से, अभी तो 6 महीने हुआ है मेरा, तो इसमें तो क्या ड्राइव आप बोलोगे, ये तो एक
but you still have to do the test of time.
ये ऑफ कोर्स। और मुझे ये पता भी नहीं है, मतलब कल हो सकता है मैं छोड़ के कुछ ढूंढ के अपना Back to Noida या बॉम्बे कहीं भी बैठ करो, it could quite possible and 99% of the people would be disappointed कि इसने अच्छा खासा अगर यही करना था तो शायद अंदर एक मतलब सिस्टम के छोड़ा अंदर तो कम से कम कुछ तो कर सकता था, अभी तो बाहर निकल के आया और प्राइवेट का नौकरी लेके अपना लाइफ कर रहा था।
Private job back to Noida. <laughs> सिस्टम क्यों छोड़ा, सीट के बर्बाद करी।
सो हो सकता है, पर मैं समझता हूँ कि ये टू बी ऑनेस्ट मुझसे पूछोगे तो मैं ऑलरेडी सेटिस्फाइड हूँ। मेरा जो पर्पस था जब रेजिग्नेशन देने के वक्त, वो ये था कि सरकार से सवाल पूछने से जनता पीछे हट रहे थे।
किसी भी बात पे, चाहे 10 लोग ही सही, चाहे 99 people are agreeing with government, 99 लोग जो है सरकार से सहमत में है, पर एक आदमी जो असहमत है उसको बात डेमोक्रेटिक राइट है, पर उसको राइट जा रहा था, उसको इन लोग मतलब इस लेवल तक डरा के धमका के बिठा रहे थे कि तुम देशद्रोही हो, तुम सरकार के खिलाफ बोला तो ये है वो है, कोई सवाल नहीं पूछ सकता।
अधिकार है और वो जा रहा था।
इस तरीके के एक नैरेटिव बिल्ड करके चुप कर रहे थे और जनता चुप हो रहे थे। चुप करना एक पार्ट है, चुप होना तो अपने डिसीजन है कि तो हम चुप हो रहे थे। तो जब वो चीज़ मुझे लगा, और आज मैं जब resign किया तब का हालत अगस्त में और आज के हालत में बहुत अंतर है। तो आज जनता डरते नहीं है इस सरकार से।
आज तो थोड़ा अदर वे राउंड होने लग गया है।
हाँ, जनता बाहर निकल के सवाल पूछ रहे, भाई हमको कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम हमें देशद्रोही बोलो, आतंकी बोलो, जिहादी बोलो, कुछ मर्जी बोलना है बोलो, हमें सरकार से सवाल पूछना है, हमारा अधिकार है, हम पूछेंगे, ठीक है।
हाँ, सही बात है।
और ये मुझे लगता है कि
सबसे बड़ा विन है इस पूरे protest का,
हाँ, और इस protest का, और इसमें मैं अपना भी कम से कम ये 70 जगह पे जाके बात किया, ये सवाल पूछना क्यों जरूरी है, मैं समझता हूँ वो मैं ऑलरेडी सेटिस्फाइड हूँ। मेरा जो रेजिग्नेशन करने का वक्त एक ही चीज़ था कि resign करके मैं सरकार से सवाल पूछना है, अकेला ही सही पर पूछना है। आज करोड़ों साथ में खड़े हैं पूछने के लिए, तो ऑलरेडी सेटिस्फैक्शन तो उस लेवल तक आ चुका है। मैं कई बार बोलता भी हूँ, मेरा तो काम हो गया, मतलब अभी सिस्टम इतने हैं india में, स्ट्रेंथ इतना है अंदर, जो एक बार है ना वो कुंभकर्ण वाला सिस्टम है, हाँ, या हनुमान जी वाला सिस्टम है कि वो पावर उनके पास है, पर उनको कोई बताना पड़ेगा जनता, भाई तुम्हारे पास जो पावर है वो कोई सरकार नहीं दबा सकता।
जगा दिया है।
वो सोने लग गए थे। मैं कोई लोकतंत्र तानाशाही में तब नहीं बदलता जब कोई तानाशाह आता है। लोकतंत्र तानाशाही में तब बदलता है जब वहाँ के नागरिक सवाल पूछना बंद करता है। और हम सोने लग रहे थे, हम आलस एकदम उसमें जा रहे थे, वहीं से जग गया, सवाल पूछना दोबारा लग गया। तो बहुत हद तक तो मैं एक्चुअली शायद अपने आप को जस्टिफाई भी कर रहा होगा, पर मैं सोचता हूँ कि हाँ बंद करके जा भी सकता हूँ। अच्छा।
तो but yes Kannan, it was great having you, बहुत अच्छा लगा। मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, मेरे को आपके 2.5 घंटे चाहिए थे।
<laughs> नहीं नहीं,
<laughs> 1 घंटा सिर्फ हमको ias discussion करना था, आधा घंटा हमको क्वेश्चंस डिस्कस करने थे जो लोगों ने करे।
हाँ
अरे और I think मेरे को 1 घंटा चाहिए था सिर्फ 370 डिस्कस करने के लिए, बट ठीक है, I mean हमने इतना कर लिया वही बहुत है।
नहीं, maybe we can try another time.
Some other time. It was so good to have you at the house with you and I hope कुछ कमी नहीं रह गई हो।
या नहीं नहीं नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं।
<laughs> But all the best आपकी जर्नी के लिए, and there are people like me जो who are regular citizens, we are standing with you, we will stand with you.
या
मेरा एक सजेशन है कि मैंने कुछ एक्टिविस्ट को देखा, वो क्राउड फंड शुरू कर दिया उनने and it is helping them a lot.
हाँ,
तो maybe if you can start support Kannan Gopinathan if that can help.
see anything you do, as long as I am garib, the government won't be able to touch. You know, कुछ भी करता है ना तो तुरंत इनकी एक ही चीज़ है कि कैसे कोई सवाल पूछता है तो उसको कैसे दबा दिया जाए। एक्चुअली मैं एक टॉक के लिए जाऊं तो there are people ready to pay for the talk, ठीक है, I don't take, मतलब
हाँ, वो पैसा नहीं लेते आप।
हाँ, तो the people are generally, क्योंकि ये सिर्फ एक तरीके का नहीं, डिफरेंट टाइप का टॉक्स जाते हैं और normally people take that is a lot of people who are influencers, motivational speakers, ये वो जो भी आप कहते हैं, they take money for that. तो मेरे को उससे डर है कि हाँ ये फिर उस तरीके से बोलेंगे कि मतलब क्या है फंडेड, मतलब क्योंकि आपको एट्रीब्यूट करना है किसी चीज़ से ना, ऑलरेडी हर तरीके का एट्रीब्यूशन करते हैं कि कोई इस्लामिक टेररिस्ट, हाँ ISI funded है, आईसिस फंडेड है, पता नहीं क्या क्या नहीं फंडेड है, ठीक है।
the moment you take, पाकिस्तान से फंडेड है, <laughs> सबको पैसा छोड़ के Kannan Gopinathan को देना है।
<laughs> तो ऑलरेडी जो है, और इनका विंग भी है शायद, देखो मैं उस बात से कंसर्न हो गया और मैं इसलिए जो है अपना जेन्युइन वो भी छोड़ दिया और सस्टेनेबल नहीं रहूंगा इस तरीके से, मैं जल्दी छोड़ दूंगा।
हाँ,
They work on you on many levels.
Many levels.
हाँ, तो बट इंटरेस्टिंग है, मैं अपने आप को कभी एनालाइज करता हूँ कि <laughs> क्या आगे क्या करूँगा वाला। तो anyway,
मैंने एक बार जब आपका रेजिग्नेशन आया था तो मैंने उसका स्क्रीनशॉट मेरे व्हाट्सएप पे डाला था कि this person resign, तो कि somebody again supporter of BJP commented कि भाई ये सरकार इन करप्ट ऑफिसर्स के पीछे पड़ गई है, इसलिए छोड़ रहे हैं ये लोग।
हाँ हाँ हाँ,
<laughs> तो
नहीं देखो, they have an assumption about and they are very honest in their assumptions.
हाँ, assumption, हाँ
They are not, वो ऐसा नहीं है कि सपोर्ट कर, बहुत वो तो फिर भी ठीक है जो बीजेपी को सपोर्ट करने के लिए ये करते हैं।
हाँ,
ये कई सारे लोग एक्चुअली लगता है कि जो भी बीजेपी के खिलाफ है वो सब एकदम गद्दार है, वो ऑनेस्टली या फिर करप्ट है या फिर गद्दार है या फिर कुछ ना कुछ तो है जिसके कारण इन लोग बीजेपी के खिलाफ बोल रहे हैं। वो चीज़ अंडर मतलब समझने का कोशिश नहीं कर रहे हैं। भाई जो बीजेपी भी एक टाइम अपोजिशन में थे तब वो भी सरकार के खिलाफ सवाल पूछते थे, आज बीजेपी सरकार में है तो बीजेपी के खिलाफ भी लोग सवाल पूछेंगे। ये चीज़ नहीं समझ में आता। और आप जब इस तरीके से बांटते हैं तो आप देश को तोड़ रहे हैं।
तोड़ रहे हो।
जो सवाल पूछने वाला भी इस देश के नागरिक है, वो भी इस देश का भला चाहते हैं और मतलब सरकार से सवाल पूछते हुए अपने आप को नुकसान करते हुए वो देश का भला चाहता है। क्योंकि सरकार के साथ रह के तो बहुत आसान है, आपको अच्छा ही मिलेगा, सबको बेनिफिट ही मिलेगा उससे।
हाँ, बहुत ईजी है ना अब तो। एक प्रो सीए रैली हो रही है मतलब, बट एक एंटी सीए रैली करके बताओ।
हाँ, बेनिफिट ही मिलेगा। हाँ, बात जब सरकार के खिलाफ जाके आपको लगता है सही है उसके लिए जब खड़े होते हैं तब तो आप बहुत ज्यादा पेट्रियोटिक होते हो, तब ज्यादा, क्योंकि आप नुकसान झेलने के लिए तैयार हैं अपना देश के लिए।
तो वो पैट्रियोटिज्म समझ में नहीं आता है लोगों को। उनको लगता है कि BJP is the end of patriotism, वहीं पे खत्म हो जाता है। आप वही लॉयल्टी वाला कंसेप्ट आ जाता है, इनको सपोर्ट करो। तो जो भी सवाल उठाता है उसको तुरंत डिस्क्रेडिट कर दो। मेरे अभी 6 महीने हो गया, हर तरीके की चीजें ढूंढ ली होंगे मेरे ऊपर कि मैंने कुछ गलती किया हो, इससे ऊपर जो है मेरे पीछे पड़ सकते हैं कि नहीं।
ये मिजोरम में कुछ ऐसा नॉर्थ ईस्ट का नाम ले लेंगे, नक्सल्स के साथ थे, माओ उनको सपोर्ट करते थे,
और सब तरीके से जो है, सब तरीके से, बल्कि ये उन्होंने ये सब कर लिया कि मैंने प्राइम मिनिस्टर एक्सेलेंस अवार्ड के लिए देखो, उनको नॉर्मल इंसान को कन्विंस करने की जरूरत नहीं है। वो इतना कम्युनिकेशन कर लेते हैं कि उनके जो कोर सपोर्टर्स है ना, हाँ, वो इस बात को कन्विंस हो जाए कि हाँ इसी में गलती था, इसकी गलती था, इसीलिए ये भागा बाहर, ठीक है।
वोटर बेस है।
तो वो लोग सवाल भी नहीं पूछते। तो उन्होंने अपने कोर वोटर बेस के कन्विक्शन के लिए ही ये प्रोपेगेंडा पहले निकाला कि मेरे ऊपर कोई इंक्वायरी था इसलिए मैं भाग के निकल के गया। और वो इंक्वायरी है बोलने के लिए उस दौरान एक क्या है, प्राइम मिनिस्टर एक्सेलेंस अवार्ड के लिए अप्लाई नहीं किया, ठीक है। और मैं केरला में वॉलंटियर वर्क पे गया था, उस दौरान टूर रिपोर्ट सबमिट नहीं किया। एक 120 करोड़ का अंडरग्राउंड केबलिंग प्रोजेक्ट था, वो 18 महीने में कंप्लीट करना था। मेरे ऊपर एक नोटिस उन्होंने दिया है कि मैंने वो 3 महीने में कंप्लीट क्यों नहीं किया। अंडरग्राउंड केबलिंग जो ऊपर की जो है, ठीक है, उसमें सर्वे करने में 3 महीने लग जाते हैं, <laughs> नीचे कैसे करना है।
हाँ, क्या if they come after you they can have.
तो no, they don't have to actually prove any of it, they just need to give you a notice.
हाँ
आपको रिप्लाई देना है, पर वो नोटिस आ गया, वो नोटिस हजारों व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दो, ठीक है, तो सब जगह देखो इसके खिलाफ तो यार ये चल रहा था, इसलिए तो गया है वो, और कोई रीजन था ही नहीं, ठीक है।
हाँ, बस असम्पशन बन गई।
और उन्होंने फिर अपना फ्रेंडली न्यूज़पेपर या फिर news एजेंसीज वो सब में डाल दो, IANS ANI या फिर सब में डाल दो, तो सारे इसको कवर करेंगे। जैसे कवर करेगा तो फिर वो ऑटोमेटिकली जो उनकी तरफ बिलीव करने वाले वो तो एकदम क्लियर हो जाते हैं कि हाँ बिल्कुल सही है। पर मेरा केस में मैंने डिसाइड किया है क्योंकि भाई मैं तो ट्रैवल करूँगा। जब ट्रैवल करना डिसाइड किया तो आपने जितना मुझे मलाइन करने की कोशिश करते हैं, मुझसे बात करके तो 2 मिनट में लोग समझ जाते हैं कि एक्चुअली इंसान को आप देख के 2 मिनट में समझ जाता है कि इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता। आप मेरे खिलाफ कल मान लीजिए इन्होंने कोई CBI का केस करवा के मेरे को अंदर करने का भी कोशिश करेंगे, शायद बंदित बोलेगा कि नहीं यार गलत हुआ है, ठीक है, क्योंकि आप मिल चुके हैं, we know each other, तो you know that how is that an individual.
बिल्कुल।
तो मैंने भी मतलब मुझे पता है कि वो तो करेंगे ही करेंगे। उन्होंने ये नोटिस दिया है, रेजिग्नेशन ना एक्सेप्ट किया, अभी तक नहीं किया, ठीक है। आज मैं एक चिट्ठी लिख के दे दूं तो आज मैं सर्विस में वापस जा सकता हूँ, रेजिग्नेशन एक्सेप्ट नहीं किया।
अच्छा,
उसके दौरान 3 महीने के बाद उन्होंने मुझे एक नोटिस दिया है कि आप जाके 370 नहीं लिखा, आप जाके जो मीडिया से बात कर रहे हैं उसके कारण india के फॉरेन रिलेशंस अफेक्ट हो रहे हैं। ये मेरे ऊपर एक नोटिस दिया है, क्योंकि डिसमिस करना चाहते हैं, रेजिग्नेशन एक्सेप्ट नहीं करना चाहते हैं, डिसमिस करना चाहते हैं, ठीक है। वो लटका के रखना चाहते हैं, वो लटका के रखो ताकि जब जैसे कन्हैया का सेडिशन केस है, ठीक है, जब जरूरत पड़े
तब उसको कार्ड खेलो।
तब खेल करो, ताकि जब जरूरत पड़ने पे खेलो, तो वो लटका के रहे। मैं बोला ठीक है, आप देखो इतना ज़्यादा हम सरकार को अपने लाइफ को कंट्रोल करने नहीं दे सकते, एक ही लाइफ है हम सबकी, है ना। तो किसी और सरकार में रहते हुए तुम कंट्रोल कर रहे थे एक पार्ट है, सरकार से निकलते हुए भी तुम इस लेवल तक कंट्रोल करोगे कि तुम डिसाइड करोगे सब कुछ, तो वो तो जो है, और इतना कैपेसिटी है भी नहीं, इतना कोई गवर्नमेंटल कैपेसिटी है भी नहीं कंट्रोल करने का।
बाहर भी कर रहे हो,
ये वैसे दिखेगा बहुत बड़ी चीज़ है, हम क्योंकि india का पॉपुलेशन इतना ज़्यादा है, हमारे कितना जेल की कैपेसिटी पता है कितना है? 4 लाख टोटल, 130 करोड़ की जनता है, 4 लाख है पैन india 4, और उसमें ऑलरेडी 4,30,000 लोग ऑलरेडी जेल में हैं।
नहीं पता। पैन india बोल रहे हो आप?
जब ये बोलते हैं हम सबको जेल में डालेंगे, बोलते कौन सी जेल में डालोगे तुम?
<laughs> किधर है ये जेल?
जेल में जगह तो होना चाहिए डालने के लिए, किधर किधर डाल रहे हो तुम? 4 लाख में 4.5 लाख ऑलरेडी जनता भरे हुए है उसके अंदर, और तुम किसको डालने वाले हो जेल में, क्या करोगे?
हाँ।
तो मतलब मैं था DIG presence था, तो हम जानते हैं कि एक का NPR के विरोध करने वाले सबको जो है हम जेल डालेंगे। अब <laughs> कौन सी जेल है जिससे तू डालने वाला है? एक आदमी को डाल सकते हैं, दो लोग डाल सकते हैं, 40 लोगों को डाल सकते हैं, उसी ऊपर क्या?
हाँ,
क्योंकि ये जो फिगर्स हमको लगता है ना जो बहुत बड़े हैं, पर कैपिटा वाइज देखेंगे india की गवर्नेंस कैपेसिटी बहुत कम है। सरकार को ये चीज़ समझना चाहिए। सरकार को लगता है जैसे गुजरात जैसे चलाया उन्होंने, उस तरीके से डरा धमका के पूरा देश को चला सकता है, वो नहीं पॉसिबल है। मैं see in India the governance can only be by taking people on board, by convincing them, by talking to them. You know, you cannot take on people as they are enemies. वो एनिमी से सोच के नहीं कर सकते।
got it.
तो और जिस जो मेरे तो मैं तो लोगों से यही कहता हूँ भाई, अगर एक प्राइम नोटिस प्राइम मिनिस्टर के अवार्ड या फाइल ये वो उसके लिए नोटिस से मैं सरकार नौकरी छोड़ के भाग जाता, तो मैं पागल हूँ कि मैं सरकार को कश्मीर के खिलाफ सवाल उठा, मैं तो निकल जाता उधर से।
Great यार,
तो नहीं डरते। मैं उसी दौरान इसी चीज़ के लिए निकला था कि सरकार से डरने की कोई नहीं, मैक्सिमम क्या जेल डालेंगे, डालो यार, क्या फर्क पड़ता
great great. We are beyond time. One last point, favourite slogan आपका पूरे protest में, and then we conclude.
है। अच्छा, मैंने कई सारे स्लोगन्स के पार्ट हुए हैं, तो NAPM का स्लोगन ही है, वो है आवाज़ दो हम एक हैं।
हाँ
और वही मूवमेंट के बहुत सारे मूवमेंट्स के ना, azadi के स्लोगन भी लोग समझते हैं कि JNU का स्लोगन है, नहीं है, बहुत पुराने मूवमेंट्स के स्लोगन्स है वो हर जगह।
हाँ, नहीं है वो बहुत पुराना स्लोगन है।
मतलब मैंने सुना है किसान का नारा azadi, ठीक है, वो उस दौरान चलता था।
हाँ
लोग अचानक दिल्ली में सुना करके बहुत ज़्यादा बदल दिया उसको। मैंने खुद ही बल्कि बहुत सारे नारे दिए हैं इस दौरान, क्योंकि मुझे लग रहा था कि सरकार ये मुद्दों को भटका भी रहा है। और सबसे ज़्यादा बुरा तब लगा था जब पता चला कि हर एक घंटे में एक नौजवान आत्महत्या कर रहे हैं बेरोजगारी के कारण। उनकी फैमिली से बात करो, वो लगता है कि उसको लगता था कि वो खुद जिम्मेदार है अपने बेरोजगारी के लिए, बल्कि सरकार जिम्मेदार है क्योंकि किसी का नौकरी नहीं है। तो मैं ये बोलता था कि देश में बढ़ती बेरोजगारी, modi तेरी जिम्मेदारी। हर 15 मिनट में रेप हो रहा है इस देश में, और चिन्मयानंद जैसे बाहर घूम रहे हैं, तो घूम रहे बलात्कारी, modi तेरी जिम्मेदारी। रेलवे, LIC सब कुछ बेच रहे हैं, ठीक है, जो स्टेट कैपेसिटी था वो सब बेच रहे हैं, तो बेच रहा है रेलगाड़ी पटरी, modi तेरी जिम्मेदारी। जो शिक्षा में JNU के पैसे देने के लिए नहीं है, हायर एजुकेशन में कट्स किए हैं, शिक्षा में कटौती भारी, modi तेरी जिम्मेदारी। भीड़ जो है कानून का वो नहीं है, भीड़ कानून पे भारी है, तो भीड़ हुए कानून से कानून पर भारी, modi तेरी जिम्मेदारी। तो ये जो है मेरा दिया हुआ स्लोगन है और मैं हर जगह जाके बोलता हूँ, क्योंकि मैं समझता हूँ कि जिम्मेदारी से सरकार को भागने देना भी ठीक नहीं होगा, ये जिम्मेदारी उनको याद दिलाते रहना होगा।
<laughs> बिल्कुल। Great Kannan, thank you so much for being on the show. Pleasure.
Thank you, thank you, thank you.
तो ये थी कन्नन की कहानी। इनफैक्ट उनकी कहानी भी नहीं थी, उनकी कहानी का एक छोटा सा एक हिस्सा था। मुझे अभी भी लगता है उनकी कहानी तो बननी बची हुई है। कन्नन ने अपनी सर्विस से resign इसलिए करा था क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर पे जो आर्टिकल 370 को हटाने के बाद रिस्ट्रिक्शंस हुए थे, ये उससे खुश नहीं थे और ये सरकार से सवाल करना चाहते थे और ये सर्विस में रहते रहते सरकार से सवाल नहीं कर पा रहे थे। तो बहुत बोल्ड स्टेप था एक ऐसी सर्विस और ऐसे जॉब से resign करना जिसको हर साल लाखों लोग ज्वाइन करने के सपने देखते हैं। मैं सोच भी नहीं सकता कि वो रात कैसी होगी जिस दिन उनने अपना रेजिग्नेशन सरकार को डाला होगा। और जैसा कि आपने सुना, सरकार ने उनका रेजिग्नेशन अभी तक एक्सेप्ट नहीं करा है। हम ऐसी और कहानियों को लाना चाहते हैं और कहानियाँ ढूंढना चाहते हैं, जानना चाहते हैं और उनसे समझना चाहते हैं कि वो समाज को कैसे देख रहे हैं। अगर आपके पास कोई सजेशन है इस शो को बेहतर बनाने के लिए तो आप मुझे मेल कर सकते हैं vandit.jain@outlook.com पे, that is vandit.jain@outlook.com। आप मुझे Twitter पे भी रीच आउट कर सकते हैं, is THEONEDIT, the Vandit.
यूट्यूब पे भी ये podcast अवेलेबल रहेगा along with Spotify, Castbox, Spreaker etcetera. YouTube पे मेरा चैनल है वंदित जैन के नाम से, VANDIT JAIN। मैं उम्मीद करता हूँ जो छोटी सी कोशिश है समाज से रूबरू होने की, ये आपको पसंद आई होगी। Lights Camera azadi को सुनने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।